Good morning friends, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pragya education society में। फ्रेंड्स, आज हम लोग class 11th का अंग्रेजी पढ़ेंगे, जिसमें मैं आपको प्रथम चैप्टर Animals in Prison के एक एक लाइन का हिंदी बारीकी से बताऊंगा। आप बढ़िया से पूरे चैप्टर को देखें और अच्छा से देखें। वीडियो थोड़ा लंबा है, लेकिन आप अगर इस वीडियो को देख लेते हैं तो पुनः इस चैप्टर को दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। आप इसके एक एक लाइन को अच्छा से समझ पाएंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग शुरू करते हैं वीडियो को और देख लेते हैं Animals in Prison class 11th का इंग्लिश। लेकिन दोस्तों, इसके पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ से आपके सभी विषयों की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कराई जाती है। दोस्तों, आज का क्लास आर के सर के माध्यम से हम लोग देखेंगे। तो चलिए चैप्टर को शुरू करते हैं और देख लेते हैं इस चैप्टर के एक एक लाइन के हिंदी को।
तो चलिए एक एक करके आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले जानते हैं जवाहरलाल नेहरू के बारे में, है ना। तो आखिर उनके बारे में जानने के पहले मैं टॉपिक भी बता दूं जिसका नाम है Animals in Prison. जी हाँ, ये Class 11th की जो इंग्लिश की बुक है उसका Chapter 1 है जिसका नाम है Animals in Prison. यानी कि चैप्टर का नाम ये डिस्कस करता है, ये बताता है कि जो जानवर हैं वो किस तरीके से कैद में हैं, है ना। तो नाम से भी पता चलता है क्योंकि प्रिजन का मतलब ही होता है आ, जेल, है ना। तो जेल में जानवर इन द सेंस कि किस तरीके से उनका, उनकी ज़िंदगी जो बीती जेलों में, तो वहाँ पे उन्होंने किस तरीके से कैसे जानवरों का बिहेवियर देखा, कैसे जानवरों का नेचर क्या होता है, वो क्या फील करते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे शेयर की है। चलिए अब जानते हैं पहले जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में। तो लिखा है जवाहरलाल नेहरू जो कि eighteen eighty nine, 1889 से 1964 तक उनका जो जीवन काल रहा है, तो he was India's first prime minister, was popular among the childrens as Chacha Nehru. ये सब जानते हैं कि वो भारत के प्रथम प्र-, प्रधानमंत्री थे और साथ ही साथ वो बच्चों में बहुत ज़्यादा फेमस थे एज चाचा नेहरू। चाचा नेहरू के रूप में वो फेमस थे। He was a man of rare sensitivity. वह एक इंसान थे, मतलब सेंसिटिविटी मतलब संवेदनशीलता और रेयर मतलब बहुत रेयर यानी कि दुर्लभ कहते हैं ना। तो बहुत ही दुर्लभ संवेदनशीलता वाले स्वभाव के इंसान थे और एजुकेटेड एट Harrow and Cambridge University, he became a barrister after studying natural science and law and returned to India in 1921. कहा जा रहा है कि वो हैरो एंड कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में उन्होंने अपनी पढ़ाई करी और वह वहाँ बैरिस्टर, जो कि वकील की पढ़, वकालत की पढ़ाई कहते हैं, तो वो वकील बने। और उन्होंने क्या क्या सब्जेक्ट्स पढ़ा था, जैसे कि नेचुरल साइंस है ना, प्राकृतिक विज्ञान पढ़ा था, और साथ ही साथ लॉ भी, लॉ की भी पढ़ाई की थी। और उसके बाद से वो बैरिस्टर करने के बाद 1921 में इंडिया आ गए। Deeply influenced by Mahatma Gandhi, he joined Indian politics and soon emerged as a leader of the country's youth. यानी कि बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे जवाहरलाल नेहरू जो है ना, वो महात्मा गांधी से, और उसी वजह से क्या हुआ, उन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स को बहुत ही जल्द क्या कर लिया, ज्वाइन कर लिया। और साथ ही साथ वो बहुत बड़े एक, मतलब कहते हैं कंट्रीज़ यूथ, यानी कि देश के बहुत ही युवा नेता के रूप में उभर कर सामने आए, है ना। वो गांधी जी को बहुत ज़्यादा अनुसरण करते थे, उनसे बहुत प्रभावित हुए थे। आगे है कि however he was not a mere politician, he was also a dreamer, idealist, humanist and artist in words as well. तो कहा जा रहा है कि बस वो एक हाँ, केवल मात्र पॉलिटिशियन ही नहीं थे। मेयर मतलब होता है आपका मात्र, है ना, वह बस एक मा, मात्र एक पॉलिटिशियन ही नहीं थे, बस साथ ही साथ वह एक ड्रीमर थे, यानी कि स्वप्न देखने वाले एक इंसान थे। इन द सेंस कि जो दूर की सोचता है उसे हम ड्रीमर बोलते हैं, जो सपने देखता है, जो ख्वाब सजोता है बड़े बड़े, जो देश के हित में होता है, तो वो ड्रीमर हो गया। और साथ ही साथ आइडियलिस्ट, आइडियलिस्ट का मतलब होता है आपका कि जो कि बहुत ही मतलब आदर्शवादी, और ह्यूमनिस्ट बहुत ही मानवता भरा उनका मतलब विचार था। और साथ ही साथ artist in words as well, मतलब शब्दों के गुणी माने जाते थे, उसमें भी कलाकारी उन्होंने, वो कलाकारी किया करते थे, एक कलाकार थे, ठीक है। आगे है कि हिज वर्क्स एंड ऑटोबायोग्राफी। अब देखो उनके काम, यानी कि उन्होंने अपनी जीवनी भी लिखी है। ऑटोबायोग्राफी मतलब होता है सेल्फ, अपने बारे में लिखना, ऑटोबायोग्राफी होता है। तो लिखा है कि उनकी जो बायोग्राफी है, है ना, autobiography the discovery of India, उस ये भी एक उनकी किताब है। और ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, है ना, ये भी एक किताब लिखी उन्होंने। And letters from my father to his daughter, ये भी एक किताब लिखी है, ठीक है। आगे है are remarkable for a rare vigour and beauty, यानी कि ये जो किताबें हमने नाम सुने, ये जो हैं बहुत ही रिमार्केबल हैं, यानी कि उल्लेखनीय हैं, ये असाधारण नहीं है, है ना। और ये मतलब ये साधारण नहीं है, ये बहुत ही असाधारण है। ये कहानियाँ जो उन्होंने लिखी हैं, किताबें जो लिखी हैं, और यह रेयर विगर एंड ब्यूटी, यानी कि विगर का मतलब होता है शक्ति, ब्यूटी मतलब सुंदरता, तो आपको पता ही है, यानी कि दुर्लभ टाइप की चीज़ें इन्होंने लिखी हैं, एक तरीके से कह सकते हैं आप। चलिए आगे पढ़ते हैं। They establish him as a master of English prose, है ना। उन्होंने इन सारी चीज़ों को लिख कर इनको एक, एक तरीके ऐसे इस्टेब्लिश किया जैसे कि ऐसा लगता है कि इंग्लिश में इन सब चीज़ों की एक महारत हासिल है। उन सब जो भी इन्होंने कार्य लिखे हैं, जो भी इन्होंने किताबें लिखी हैं, वो अपने आप में ही एक मिसाल है एक तरीके से कही जाए इंग्लिश के संदर्भ में तो, है ना। वाइल इन प्रिजन, देखिए जेल है ना, जब वो जेल में थे बिफोर इंडिपेंडेंस, आज़ादी के पहले, he read books, observed nature, dreamed at times and wrote in his powerful and poetic style about all that he thought and felt. ध्यान दीजिएगा, मेन जो मुद्दा है अपने चैप्टर का वो सारा यहीं से निकल कर आता है। कहा जा रहा है जब वो जेल में हुआ करते थे आज़ादी के पहले तो बुक्स पढ़ा करते थे, नेचर को ऑब्जर्व किया करते थे और साथ ही साथ ड्रीम्ड एट टाइम्स, साथ ही तो वो सपने भी सजोया करते थे, उसके बारे में ख्वाब देखा करते थे उन सारी चीज़ों के बारे में, और साथ ही साथ वह अपने जो पावरफुल उनके मतलब अंदर जो क्षमता थी किस चीज़ की, पोइटिक स्टाइल में, है ना, कवि भाव से, है ना, कविता के भाव से उनका लिखने की जो शैली थी उसके द्वारा वो अपने सारे थॉट्स को, अपने सारे विचारों को जो वो फील करते थे उसको वो लिखा भी करते थे, है ना। वही चीज़ कहा जा रही है कि जेल में वो ऐसे अपने दिन बिताया करते थे, बुक्स रीड करके, और जो भी ऑब्जर्व करते थे, जो स्वप्न देखते थे उसको वो पेन के द्वारा लिखते भी थे, राइट। फिर है his elegant poetical prose is best captured in his autobiography. कहा जा रहा है उनका जो एलिगेंट यानी कि जो सबसे आ, कह सकते हैं ना कि सहज सुंदर, एलिगेंट मतलब होता है सहज या सुंदर, तो उनका जो सबसे सुंदर पोइटिकल प्रोज है, है ना, पोइटिकल यानी कि जो कविता के संदर्भ, कविता जैसी जो होती है उनकी प्रोज, प्रोज मतलब कहानियाँ, वह जो थी वो सबसे जो है बेस्ट कैप्चर की गई है किसमें, उनकी अपनी ही ऑटोबायोग्राफी जो उन्होंने लिखी है, ठीक है। आगे है कि the following extract taken from an autobiography reveals Nehru's love for nature. देखो मैंने पहले ही बोला था चैप्टर स्टार्ट करने के पहले कि देखिए ये जो हम पढ़ने जा रहे हैं Animals in Prison, यह जो एक्सट्रैक्ट है, एक्सट्रैक्ट मतलब निकालना होता है, तो जो चीज़ निकाली गई है ये वह कहाँ से ली गई है, उनके ही ऑटोबायोग्राफी से, और वो रिवील करती है मतलब प्रदर्शित करती है। रिवील तो मतलब होता है कि धूमधाम से किसी चीज़ की दावत करना, लेकिन ये जो ऑटोबायोग्राफी रिवील करती है, है ना, कि जो नेहरू जी का प्रेम था नेचर के प्रति, प्रकृति के प्रति, उन सारी चीज़ों को इस चैप्टर में पिरोया गया है। और हाँ, हो सकती है वीडियो लंबी हो क्योंकि मैं थोड़ा स्लो चल रहा हूँ, लेकिन हाँ आपको समझना ज़रूरी है। हो सकता है मैं इसके और भी पार्ट्स लेकर आऊँ, एक वीडियो में कंप्लीट ना हो, तो आप मेरा सपोर्ट करते रहें, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है कि it is remarkable how he derives pleasure from watching different animals and give respect even to the tiniest animal. कहा जा रहा है कि ये बहुत ही रिमार्केबल चीज़ है। रिमार्केबल चीज़ यानी कि ये बहुत ही असाधारण चीज़ है कि वो पता नहीं कैसे, है ना, pleasure, how he derives pleasure from watching different animals and give respect even to the tiniest animal. Tiniest मतलब सबसे छोटे एनिमल को, यानी कि कहा जा रहा है कि वो पता नहीं कैसे इतने छोटे छोटे जानवरों तक को भी इतने अच्छे से रेस्पेक्ट दिया करते थे। बहुत सारे अलग-अलग जो जानवर थे उनको देखा करते थे और उनमें से और उनको देखने में उनको जो आनंद आता था उसको वो अपने कहानियों में लिखा करते थे, अपने बारे में उनके मतलब उनकी, अ, उनको फील करके उनके बारे में, बारे में व्याख्या करते थे। ये बहुत ही, अ, दुर्लभ है, एक तरीके से रेयर है, सब किसी के अंदर ये चीज़ नहीं होती है क्वालिटी, ठीक है। The piece is a wonderful example of live and let live, है ना। कहा जा रहा है जो, अ, ये जो, अ, पीस यानी कि ये जो आप पढ़ने जा रहे हैं Animals in Prison, ये जो है अपने आप में ही एक बहुत वन-, सुंदर एग्जाम्पल है किस चीज़ का, लिव एंड लेट लिव, यानी कि जियो और जीने दो। तो होप अभी हमने जब जो बताया इन सब चीज़ों में, जो जवाहरलाल नेहरू के बारे में पढ़ा, आपको समझ में आया होगा। अब आगे पढ़ते हैं, चलिए चैप्टर, ये जो चीज़ है, है ना, फर्स्ट सेक्शन, ये पैराग्राफ में आपको पता ही है कि ये जो चैप्टर है ये पैराग्राफ में सब कुछ डिवाइडेड होता है। तो सबसे पहला पैराग्राफ जो हम पढ़ने वाले हैं वह है कि उनका जो जीवन था कैसे बीत रहा था देहरादून के जेल में, राइट। तो उसके बारे में हम जानते हैं। देखिए मैं थोड़ा वर्ड मीनिंग की बात अगर आए तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि आपको भी अपनी वर्ड मीनिंग पे थोड़ी ध्यान देनी चाहिए, पहले से ही आपको इंप्रूव करनी चाहिए। मैं सारे वर्ड्स अगर लेके चलूँ तो आपके लिए दिक्कत हो जाएगी, चाहे वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी और थोड़ा बोरिंग भी लगेगा। तो इसलिए मैं ट्राई करूँगा मैं जो मेन इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स है उसको कवर करूँ, और जो अगर दिक्कत आए तो आप वो वर्ड मीनिंग की पीडीएफ चाहें तो रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो for fourteen and half months I lived in my little cell और room in the Dehradun jail. ध्यान दीजिएगा इस वर्ड को आप गाओल करके मत पढ़िएगा, ये जो है इसका मतलब होता है जेल, जी ए ओ एल, इसको जेल पढ़ते हैं। तो कहा जा रहा है कि आ, मतलब ये कह रहे हैं क्योंकि ऑटोबायोग्राफी से ली गई है तो ये सारी चीज़ें अपने बारे में बता रहे हैं, तो हमें ऐसे समझना है कि ये सारी बातें कौन बता रहा है, ये सारी बातें जवाहरलाल नेहरू बता रहे हैं। कह रहे हैं कि मैं देहरादून की जेल की कोठरी में ना लगभग साढ़े चौदह माह रहा और मुझे लगने लगा था, यहाँ से पढ़ना है हमें कि and I begin to feel as if I was almost a part of it, और मुझे ऐसा लगने लग गया था कि मैं उस जेल कोठरी का एक अंग बन गया हूँ, एक अंश बन गया हूँ, ठीक है। I was familiar with every bit of it. Bit मतलब हर एक मतलब चप्पे चप्पे से, हर एक अंग से, हर एक अंश से। तो कहा जा रहा है कि I was familiar, मैं उस चीज़ से परिचित हो गया था वहाँ की हर एक चप्पे चप्पे से। I knew every mark and dent on the white washed walls and on the uneven floor and the ceiling with its moth eaten rafters. तो देखिए मैं बताता हूँ, कहा जा रहा है कि I knew every mark, मतलब वहाँ के हर एक निशानों से मैं परिचित था। साथ ही साथ डेंट, डेंट का मतलब जो होता है, आप देखते हैं ना वहाँ पे जो भी दाग धब्बे होते हैं, है ना, खुरचे हुए चीज़ें होती हैं, दीवार खुरच जाते हैं ना, उनको डेंट बोलते हैं, गाड़ी पे भी डेंट लग जाता है। तो वो कह रहे हैं कि वहाँ के जो दीवारों पे जो मार्क थे, जो डेंट थे, खुरचे हुए निशान थे, जो कि वाइट वॉश दीवार थी, है ना, जो कहते हैं ना सफ़ेदी की जाती है दीवारों की, तो वाइट वॉश्ड वॉल कहते हैं। तो उन जेल की जो वाइट वॉश्ड वॉल दीवार थी, उस पर जो डेंट पड़े थे, उस पर जो मार्क थे, और साथ ही साथ जो अनइवन फ्लोर यानी कि ऊबड़ खाबड़ जो नीचे की फर्श थी, और साथ ही साथ जो सीलिंग यानी कि जो छत थी जिसपे जिसे किसे खा रखा था, मतलब किसने खा रखा था, जो कि आप कहते हैं ना घून से घून लग जाती है लकड़ियों में, तो ऊपर की जो छत थी जिसमें लकड़ियाँ थी तो उसमें गड्ढे हो गए थे, जिस किसकी वजह से, मोथ ईटन, मोथ मतलब फतिंगे होते हैं, तो वो खा के उसको खोखला कर देते हैं। तो यही कहा जा रहा है उनके द्वारा कि मैं जो था ना वहाँ की दीवार के हर एक मार्क से, हर एक डेंट से परिचित था, जो कि वाइट वॉश दीवार की थी, और साथ ही साथ उन उबड़ खाबड़ फर्शों से भी परिचित था, मैं हर एक चीज़ जानता था उनके बारे में। और साथ ही साथ जो सीलिंग, जो छत छत थी, जो कि मौत मौत के द्वारा यानी कि फतिंगों द्वारा खाई गई थी, घुन लग गए थे, उनसे हर हर तरीके से मैं परिचित था। आगे है in the little yard outside I greeted little tufts of grass and odd bits of stone as old friends. देखिए टफ्ट्स मतलब जो वर्ड है अच्छा है, इसके बारे में बता दूं, मतलब गुच्छा होता है, ठीक है, तो घासों का गुच्छा, odd bits of stone as old friend. यानी कहा जा रहा है जो वहाँ पे ना जो जेल थी उसके जस्ट छोट बाहर में, तो वहाँ पे छोटे से आंगन जैसा प्लेस था, तो लिटिल यार्ड है ना, छोटा सा आंगन जैसा प्लेस था, तो वहाँ पे मैं ग्रीटेड, ग्रीटेड मतलब मिलता था, है ना, तो मैं घास के गुच्छों, है ना, मैं घास के गुच्छों वो पत्थर के टुकड़ों के मित्र के रूप में उनका अभिनंदन करता था, है ना, मतलब एक तरीके से वहाँ पे दिखाई देते थे, एक यही कहना चाह रहे हैं ये, उनके आसपास के लोकेशन के बारे में वो बता रहे हैं। फिर है कि I was not alone in my cell, मैं अपने जेल में अपने जो कोठरी थी उसमें अकेला नहीं था। For several colonies of wasp and hornets lived there. Wasp and hornets का मतलब होता है ना, आपने सुना होगा ना, वॉस्प मतलब तो भिंड होती हैं और हॉर्नेट्स मतलब ततैया, जो कि हम लोकल आम भाषा में बिहार में उसको बिरनी भी बोला जाता है ना, राइट। अलग अलग जगहों पे उसका अलग अलग नाम है। आपने देखा होगा येलो कलर के जो इंसेक्ट्स होते हैं, है ना, मक्खी के जो जो डंग मारते हैं ना, उन्हें हम हॉर्नेट्स बोलते हैं। वास्प्स आपके आ, क्या कहते हैं, भिंड होते हैं। तो कहने का मतलब है कि वो कहते हैं कि मैं वहाँ अकेला नहीं था, साथ ही साथ वहाँ पे बहुत सारे, है ना, भिंड और ततैया के छत्ते थे, है ना, कॉलोनीज यानी कि एक तरीके से कहते हैं ना, आ, इनके लिए तो ततैयों के तो कॉलोनीज़ को हम बस्ती को तो यही बोलेंगे, तो उनका जो छत्ता होता है वहाँ पे रहा करती थी उनके सेल में। And many lizards found a home behind the rafters, और उसके राफ्टर्स मतलब जो तख्ते होते हैं ना, है ना, जो कड़ियाँ होती हैं ऊपर दीवार छत पे, तो उन कड़ियों के पीछे बहुत सारी छिपकलियों का निवास स्थान था। Emerging in the evening in search of prey, जो कि छिपकलियाँ शाम को निकला करती थी अपने शिकार के तलाश में। फिर बोलते हैं कि if thoughts and emotions leave their traces behind in the physical surroundings, the very air of that cell must be thick with them and they must cling to every object in that little space. कह रहे हैं कि अगर, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को ना, थोड़ा समझने वाली बात है, लाइन आपको बहुत कुछ बयां करेंगी। ये लाइन को हिंदी में बता दो फिर भी आपको समझना होगा इसके भावार्थ को। पहले हिंदी बता दो फिर भावार्थ समझाऊंगा। कहता है कि if thoughts and emotion leave their traces behind in the physical surrounding, यानी कि और जो फिजिकल सराउंडिंग होती है, जो वातावरण होता है, मान लीजिए अभी जहाँ पर आप हैं उस वातावरण में, आपके रूम में, है ना, अगर थॉट्स एंड इमोशंस, है ना, थॉट्स यानी विचार और इमोशन मतलब भाव, अगर वो रह जाते हैं, विचार या भावनाएं इस भौतिक वातावरण में अगर रह जाती हैं, अपने अंश छोड़ सकते हैं ना, अगर वो छोड़ दें, ऐसा कर दे, तो द वेरी एयर, है ना, तो कहा जा रहा है कि जो पूरी तरीके से वहाँ की वायु होगी, वहाँ की जो एयर होगी ना, वो थिक हो जाएगी उनसे। क्योंकि देखो होता है ना कि कहते हैं कि कोई चीज़ जैसे गैस, आपने कोई अलग सी गैस, नाइट्रोजन वगैरह कोई भी आपने रूम में छोड़ दिया तो वो गैस से भर जाएगा, जो भी गैस है। तो एक तरीके से वही बोला जा रहा है कि अगर आपने थॉट्स एंड, मतलब थॉट्स एंड इमोशन को क्या किया जा रहा है, उसका मानवीकरण किया जा रहा है, उसको समझाया जा रहा है कि भाई थॉट्स एंड इमोशन को ऐसा समझो कि जैसे नॉर्मल लाइफ में होता है, उनको अगर हम बाहर रख दें तो वो पूरी तरीके से भर जाएंगे रूम में, और साथ ही साथ जो वहाँ की रूम की हवा है वह उन सब चीज़ों से फिल हो जाएगी, भर जाएगी। And they must cling to every object in that little space, और वो छोटे से रूम में जो भी चीज़ें होंगी, है ना, उन सब में क्लिंग, क्लिंग मतलब चिपक जाएगी। अरे भाई बिल्कुल जाहिर सी बात है, नॉर्मल लॉजिक समझाया जा रहा है कि कोई भी चीज़ अगर आसपास में ज़्यादा मात्रा में दे दी जाए तो वो उस रूम में जैसे चिपक जाता है, है ना। तो यही कहा जा रहा है कि अगर जो भी मैंने फीलिंग करी, क्योंकि यहाँ पे दो चीज़ों की बात की थी, थॉट्स एंड इमोशंस, मतलब जवाहरलाल नेहरू बताना चाह रहे हैं कि मैं अपने सेल के बारे में बता रहा हूँ कि वहाँ पर इतनी सारी मेरी फीलिंग्स थी, इतनी सारी मेरी इमोशंस थे, काश ऐसा होता कि वो सारे इमोशंस अगर इस सेल के वातावरण में रहते तो वो उस हवा में पूरी तरीके से भर जाते और हर एक चीज़ों से चिपक के रहते, और जब जब लोग वहाँ जाते तो उन सब चीज़ों को आप लोगों को याद दिलाते इन सब चीज़ों के बारे में। तो उनका भावार्थ ये था। होप मैं आपको अच्छे से समझा पाया हूँ और इसी के साथ अब बढ़ते हैं अगले topic. I had had better cells in other prisons, but in Dehradun I had one privilege which was very precious to me. Privilege मतलब एक होता है ना आपको ज़्यादा प्रायोरिटी देना, या फिर यूँ कह लीजिए सौभाग्य प्राप्त होना। तो कहा जा रहा है कि जो ये अपने बारे में बता रहे हैं कि I had better cell in the other prisons, मतलब दूसरे जेलों में ना मुझे बेहतर कोठरियाँ मिलती थी, परंतु जो देहरादून की कोठरी थी, जेल की जेल थी ना, उसमें मुझे एक विशेष सुविधा मिली हुई थी, है ना, जो कि एक तरीके से उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। The, the jail proper was a very small one and we were kept in an old lockup outside the jail walls. कहा जा रहा है कि जो जेल था ना, प्रॉपर मतलब होता है आपका आ, विशेष होता है, मतलब कहा जा रहा है यहाँ पे जो jail proper was a very small one, तो जिस जेल की बात की जा रही है वो जो बहुत छोटी थी, और हमें जो है ना एक बार मौका मिलता था कि हम जेल की दीवारों के बाहर, है ना, परंतु जो कि जेल के आंगन में ही एक पुरानी हवालत में हमें रखा गया था, लॉकअप में रखा गया था, ये अपने बारे में बता रहे हैं। तो this place was so small that there was no room to walk about in it, मतलब ये जो जगह थी वो बहुत छोटी थी और यहाँ पे टहलने के लिए छोटा सा मतलब जगह नहीं थी ज़्यादा देखा जाए तो। And so we were allowed morning and evening to go out and walk up and down in front of the gate. तो कहा जा रहा है कि जैसे कि ये जो जेल थी बहुत छोटी थी, इस वजह से हमें सुबह शाम, है ना, प्रातःकाल, प्रातः शाम में और सुबह में हमें आने जाने की अनुमति थी, है ना, बाहर जाने की, मॉर्निंग एंड इवनिंग में। एंड गेट की जो कि सामने हुआ करता था, और a distance of about hundred yards, यानी बाहर जाने की इजाज़त थी लेकिन लगभग सौ गज का फासला था, उतनी दूर में ही आपको टहलना होता था, ये बता रहे थे। We remained in the jail compound, but this coming outside the walls gave us a view of the mountains and the fields and a public road at some distance. देखिए उनका कहना है, उनका मानना है कि भाई ठीक है, हमें बाहर निकलने के लिए थोड़े सा ही जगह मिलता था, सौ गज की दूरी रहती थी, तो जो हमें विशेष छूट थी ना, वो बत, मतलब इस पैराग्राफ में विशेष छूट के बारे में बात की गई है, तो वो बता रहे हैं कि उसमें यही था कि भले ही हम जेल के कंपाउंड में रहते थे, लेकिन बाहर आने से ऐसा फील होता था कि हमें जो बाहर का दृश्य दिखता था, पहाड़ों का जो दृश्य दिखता था, खेतों का जो दृश्य दिखता था, और मतलब जो कि थोड़ी दूरी पे उनको ये भी दिख जाता था, जो पब्लिक लोगों के लिए है ना, जो सामान्य रोड है उसका भी व्यू दिख जाता था। तो एक तरीके से वो हर एक चीज़ों को कैद कर कर अपने बायोग्राफी में उन्होंने बताया है कि उन सभी चीज़ों को वो फील करते थे, उसके बारे में समझते थे। तो वही वो बोल रहे हैं कि उनको ऐसा नहीं फील होता था कि वो कहीं और हैं, उनको हर एक चीज़ का एहसास होता था। भले ही वो छोटी सी जेल में थे, लेकिन इस थोड़ी देर के लिए जो बाहर उनको आने का शाम को मौका मिलता था जेल के कंपाउंड में, तो उन सारी चीज़ों को वो ऑब्जर्व करते थे। फिर क्या है कि this was not a special privilege for me, it was common for all the A and B class prisoners kept at Dehradun. वो ये कहते हैं ठीक है, हम बात कर रहे हैं इसमें कि विशेष जो छूट दी गई उसके बारे में, तो ये ये कहते हैं कि ये बस मुझे ही नहीं दी गई थी, बल्कि ये ये जो छूट थी है ना, वह सभी लोगों के लिए दी गई थी जो कि ए व बी, जो ए और बी कैटेगरी में है ना लाई करते थे, तो उन सबको ये प्रिविलेज दिया गया था। फिर आगे है कि विद इन द कंपाउंड है ना, within the compound but outside the jail walls there was another small building called the European lockup. तो कहा जा रहा है कि उसी कंपाउंड के अंदर है ना, लेकिन जेल वॉल के दूसरी ओर there was another small building, उस साइड एक छोटी सी दूसरी बिल्डिंग थी जिसको यूरोपियन लॉकअप कहा जाता था, ठीक है। This had no enclosing walls and a prison inside the cell could have a fine view of the mountains and the life outside. तो कहा जा रहा है कि इसके प्रांगण में है ना एक और छोटा सा भवन था जिसको यूरोपियन हवालात कह सकते हैं, और उसकी कोई चार दीवारी नहीं थी, है ना, they had no enclosing wall, चार दीवारी नहीं थी। और कोठरी में बैठा व्यक्ति जो था ना, वो पहाड़ों और बाहर की जो जीवन थी उसका अच्छा सा मनोरम दृश्य देख सकता था। उन लोगों के बारे में बताया जा रहा है जो कि यूरोपियन लॉकअप में रहा करते थे। और कहा जाता है कि European convicts and other kept there kept here were also allowed to walk in front of the jail gate every morning and evening. European convicts, देखिए यहाँ पे कन्विक्ट्स का मतलब बताता हूँ, यानी कि कैदी होता है। तो जो यूरोपियन अपराधी थे ना, वह उन लोगों को जिसमें इसमें रखा गया था, उन्हें प्रातः व साया में जेल के गेट के सामने घूमने की अनुमति उनको भी मिलती थी। तो इस तरीके से उन्होंने जो विशेष छूट मिली थी उसको सेकेंड पैराग्राफ में डील किया है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया। Prisoner who has been confined for long behind high walls can appreciate the extraordinary psychological value of this outside work and open views. तो कहा जा रहा है कि यह जो बाहर की सैर थी है ना, या फिर आप यूँ कह लीजिए बाहर की जो सैर थी और आपका ओपन व्यूज़ है ना, जो खुला दृश्य था, इन सब चीज़ों के जो मानसिक मूल्य हैं है ना, इन सब के जो मानसिक मूल्य हैं उनको केवल वही समझ सकता है जो ऊंची दीवारों के पीछे बहुत समय तक बंदी रहा हो। कहा जा रहा है वो अपने बारे में ही बता रहे थे एक तरीके से कि जो कैदी होते हैं ना उनको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से उसको ऑब्जर्व कर पाते हैं जो चीज़ें ये बयां कर रहे हैं, यानी कि जो बाहर की सैर करना, खुले दृश्य का मानसिक मूल्य मतलब साइकोलॉजिकल वैल्यू निकालना, तो इस ये कौन इसको समझ सकता है जो कि एक इंसान जो कि बंदी बना रहा हो उस दीवार के पीछे, है ना। चलिए, I love this outings. Outings मतलब आपको पता ही है, सैर सपाटा। तो जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि मैं बाहर की इस घूमने फिरने को बहुत ज़्यादा महत्व देता था। And I did not give them up even during the monsoon. कह रहे हैं कि मैं ऐसा नहीं था कि मानसून के आने पे इनको छोड़ दूँ, मैं तब भी नहीं छोड़ता था। When the rain came down for days in torrents and I had to walk in ankle deep of water, यानी कि भले ही बारिश आ जाए, बहुत ज़्यादा बारिश आ जाए, मूसलाधार बारिश पड़ती रहे और भले ही क्यों ना मुझे टखनों तक भरे पानी में, है ना, घूमना पड़े, गहरे पानी में चलना पड़े, तब भी मैं ये आउटिंग यानी कि सैर सपाटा नहीं छोड़ता था। I would have welcome the outings in any in any place, but the sight of the towering Himalayas nearby was an added joy which went a long way to removing the weariness of prison. Weariness मतलब बता दूं कि weariness मतलब होता है जो आपकी यूँ कह लीजिए कि थकान होती है ना, तो जो कैदियों की जो थकान होती है उसको वो दूर करते थे। मतलब कहने का मतलब है जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि भले ही मुझे मूसलाधार बारिश पड़ रही हो, टखनों तक भरे कहने में पानी में चलना पड़ रहा हो, मैं इस आउटिंग का मतलब मज़ा नहीं छोड़ना चाहता था और उसको स्वागत करता था उसका, है ना। तो वह कहते हैं कि किसी भी स्थान पर करना मतलब आ, मैं सैर का स्वागत किसी भी स्थान पर करता, परंतु समीप में नज़दीक में ऊंचे पहाड़ों का दृश्य वहाँ एक अतिरिक्त आनंद था जो कि बहुत हद तक जेल में मेरी जो आ, कहते हैं ना लोनलीनेस था उसको दूर करता था और उसमें वह सहायक होता था। ठीक है, चलिए। It was my good fortune that during the long period when I had no interviews and when for many months I was quite alone, I could gaze at these mountains that I loved. तो वो कहते हैं कि it was my good fortune, यानी कि यह सब मेरा सौभाग्य था कि भर बहुत लंबे समय तक जब मेरे इंटरव्यूज़ नहीं हुआ करते थे and when for many months I was quite, मैं जब अकेला हुआ करता था बहुत महीनों तक, तो I could gaze at this mountain that I loved. Gaze मतलब एक टक निहारना। तो उन दिनों मैं इस इन पहाड़ों पर पहाड़ों को एक टक निहारा करता था जिन्हें मैं बहुत ज़्यादा प्यार करता था। तो और एक और चीज़ आपके दिमाग में आ रहा होगा इंटरव्यूज़। तो इंटरव्यूज़ यानी कि जैसे कि इंटरोगेशन की जाती है ना, जब कैदी जेल में रहते थे उन समय, है ना, जेल आज़ादी के पहले, तो जो ब्रिटिश थे उनके साथ इंटरोगेट करते थे, तो वो इंटरव्यूज़ नहीं हुआ करते थे, उसकी बात कर रहे हैं वो। तो जब इंटरव्यूज़ नहीं हुआ करते थे उन दिनों वो क्या करना पसंद करते थे, तो पहाड़ों को देखना, एक टक देखना, जिनको बहुत प्यार करते थे।
तो I could not see the mountains from my cell but my mind was full of them. देखिए ये क्या कहना चाह रहे हैं, वो इतना इन सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करते थे ना, तो भले ही वो अपने फिजिकल आंखों से उसको ना देख पाए पहाड़ों को, लेकिन उनका जो दिमाग था वो सारे उसकी, अ, कह सकते हैं ना पिक्चर्स से भरा हुआ था, उन पहाड़ों की पिक्चर से भरा हुआ था। And while ever conscious of their nearness, और इतना ज़्यादा वो ऐसा फील करते थे कि उनको लगता था, उसमें ऐसे समाये रहते थे कि उनको लगता था कि वो उसके नज़दीक ही हैं, उन पहाड़ों के नज़दीक ही हैं। And a secret intimacy seem to grow between us. Intimacy मतलब होता है ना कि, अ, अ, इंटरेक्ट करना, है ना, आपसी संबंध, है ना। तो जो इंटीमेसी थी, घनिष्ठता कह लीजिए, तो यह जो थी उनके समीप होने का आभास रहता था। और ये जो है हम दोनों के बीच में गुप्त प्रेम बढ़ता रहता था। किन दोनों के बीच में? जो जवाहरलाल नेहरू थे और ये पहाड़ जो उनको नोटिस होते था वो सारी। चलिए यहाँ पे एक, अ, पोएम के भांति उन्होंने कुछ लिखा है, वो पढ़ लेते हैं। फ्लॉक्स ऑफ बर्ड्स, है ना, flocks of birds have flown high and away. जो पक्षियों का झुंड है वह ऊंचे व दूर उड़ चुके हैं। A solitary drift of cloud too has gone wandering on. Solitary मतलब अकेला और ड्रिफ्ट मतलब, अ, सरकना, हैज़ गॉन यानी कि वेंडरिंग ऑन मतलब घूमना। तो कहा जा रहा है कि एक जो बादलों का अकेला झुंड था वह भी घूमते हुए दूर चला गया है। And I sit alone with Chingting peak, और मैं जो हूँ अकेला बैठा हूँ इस चिंग टिंग चोटी के सामने। टावरिंग बियॉन्ड, जो कि, अ, टावरिंग मतलब एक हाइट के ऊपर, यानी कहना चाह रहे हैं कि टाइ-, टावरिंग मतलब होता है कि बहुत ऊंचा। तो ये कह रहे हैं कि सब चीज़ चले गए हैं लेकिन मैं बैठा हुआ हूँ इस चिंग टिंग, अ, टीला जो है पहाड़ है उसके परे। We never grow tired of each other the mountain and I. वो कहते हैं कि सब लोग तो चले गए हैं ना, पक्षी उड़ के चले गए हैं, बादल जो हैं वो वहाँ चले गए, लेकिन हम लोग जो दोनों हैं, हम, मैं और मेरा ये जो चिंग टिंग पहाड़ है, हम कभी थकते नहीं हैं, मैं और पहाड़। तो इस तरीके से उन्होंने सारी चीज़ें बयां करी हैं कि किस तरीके से वो इन नेचर से जुड़े हुए थे, बहुत उससे प्रेम करते थे, अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस किया उन्होंने। तो आशा करता हूँ आपको ये तीन पैराग्राफ अच्छे समझ में आया होगा। अगर अच्छा लग रहा हो वीडियो तो please like and share and subscribe करें। चलिए अब इसी वीडियो में ट्राई करता हूँ ये चौथा पैराग्राफ और होप पांचवा पैराग्राफ भी ख़त्म कर दूँ ताकि आगे थोड़ा आसान रहे। चलिए चौथा पैराग्राफ क्या कहता है कि I am afraid I can not say with the poet Li Tai Po that I never grew weary even of the mountain, but that was a rare experience and as a rule I found great comfort in its proximity. ठीक है, जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि मैं ये जो कवि हैं ली ताइपो, है ना, इनकी भांति मैं कभी यह नहीं कह सकता हूँ कि मैं पहाड़ों के नज़दीक रहकर तंग आ गया था। वियरी मतलब परेशान हो जाना। मैं पहाड़ों के साथ रह रहकर उनको फील कर करके तंग आ गया हूँ, ऐसा मैं नहीं कह सकता हूँ, ये जवाहरलाल नेहरू बोलते हैं। परंतु but that was a rare experience, लेकिन यह एक अपने आप में वह अनूठा अनुभव था। और एंड एज ए रूल मतलब, और मैं उसके सामीप्य में बड़ी शांति मिलती थी। I found great comfort in its proximity. Proximity मतलब निकटता होता है, तो इसकी नज़दीकी जो रहती थी मुझे बहुत ही, कहते हैं ना, कंफर्ट प्रोवाइड करती थी, बहुत आरामदेह अनुभव होता था, उन्हें शांति मिलती थी। Its solidity and calm look down upon me with the wisdom of million years. Wisdom मतलब बुद्धिमत्ता, मतलब बुद्धिमानी, सॉलिडिटी, सॉलिडिटी मतलब अकेलापन, एंड मॉक्ड मतलब आ, कहते हैं ना मजाक, मजाक उड़ाना, चिढ़ाना। At my varying mood, varying मतलब बदलते हुए मूड, सूद मतलब होता है आपको शांत कराना, आराम पहुंचाना, फीवर्ड माइंड है ना, चिंतामय, फीवर्ड मतलब या फिर बुखार से ग्रस्त। तो अब मैं हिंदी समझाता हूँ इसका कि its solidity and calm look down upon me with the wisdom of a million year, यानी कि उसका जो ठोसपन था और शांत दृष्टि जो थी ना, मुझे लाखों वर्ष की बुद्धिमत्ता लिए निहारती थी। किसकी? जो पहाड़ थी। और साथ ही साथ मेरी मानसिकता मतलब मेरी बदलती मानसिक स्थिति का मजाक उड़ाती थी और मेरे परेशान मन को शांत भी करती थी। मतलब वो बताना चाह रहे थे कि भाई जो भी इंसान अकेला जब रहता है तो उनके साथ इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि आदमी मानसिक तनाव से गुजर रहा होता है, फिर आप कह लो कि उनकी जो वाइजनेस है, बुद्धिमत्ता है, वो एक तरीके से छिन्न हो रही होती है। लेकिन वह कह रहे हैं कि इन सब पहाड़ों को देखकर वो वो अपने आप को कनेक्ट रखते थे और उन सब चीज़ों को छिन्न नहीं होने देते थे, यानी कि कम नहीं होने देते थे। तो ये चौथे पैराग्राफ में उन्होंने ये डील किया है। अब आगे देखते हैं पांचवें पैराग्राफ में क्या है कि spring was very pleasant in Dehradun and it was a far longer one than in the plains below. तो इस पैराग्राफ में जो जवाहरलाल नेहरू हैं वो स्प्रिंग सीजन की यानी कि वसंत ऋतु के बारे में बताएंगे। तो वह कह रहे हैं कि देहरादून का जो स्प्रिंग सीजन था ना वो बहुत ही आनंदमय था। And it was a far longer one than in the plains below, यानी कि जो मैदानी क्षेत्र होते हैं वहाँ पर जो नॉर्मल आपका जो स्प्रिंग सीजन होता है उससे काफ़ी लंबा समय तक चलता था यहाँ देहरादून में, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका था। ठीक है, आगे कहता है कि the winter had denuded almost all the trees of their leaves and they stood naked and bare. Naked मतलब ही नग्न होता है, बेयर मतलब वही नंगे पाँव, अगर बेयर फुट होता तो नंगे पाँव बोलते हैं। तो नेकेड एंड बेयर मतलब उसी का मतलब, दोनों का मतलब नंगा ही होता है। एंड डिन्यूडेड, डिन्यूडेड का मतलब भी आप देख ही सकते हो, डिन्यूड है ना, पत्रविहीन कर देना, नंग, इसका भी मतलब वही है, नंग, नंग अवस्था में कर देना। तो जो विंटर था, जो सर्द ऋतु थी, उसने ऑलमोस्ट हर ट्रीज़ के लीव्स को ना झाड़ दिया था, यूँ कहें कि पत्र विहीन कर दिया था, और जो सारे पेड़ थे वो बहुत बहुत ही मुरझाए हुए प्रतीत हो रहे थे। Even, even four magnificent peepal trees which stood in front of the jail gate, much, much to my surprise, dropped nearly all their leaves. यानी कि इतना ज़्यादा पत्रविहीन कर दिया था कि मुझे ये देखकर आश्चर्य भी होता था, ये देखकर कि चार शानदार पीपल के जो पेड़ थे जेल के गेट के सामने, उन्होंने भी लगभग अपने सभी पत्ते गिरा दिए थे, है ना। अब क्या है कि यहाँ है वर्ड गॉन्ट, तो गॉन्ट का मतलब होता है दुबला पतला। Gaunt and cheerless they stood there till the spring air warmed them up again and sent a message of life to their innermost cells. तो गॉन्ट मतलब होता है जो दुबला पतला। तो कहा जा रहा है कि वे तब तक दुबले पतले उदास खड़े रहे जब तक कि वसंत की गर्म हवा ने उनकी जो कहते हैं ना आंतरिक कोशिकाएं थीं उनको जीवन का संदेश ना भेजा हुआ हो, तब तक वह जो पेड़ थे अपने पेड़ों को, पत्तियों को झाड़े खड़े रहे, है ना, खड़े रहे। Suddenly there was a stir both in the people and the other trees and an air of mystery surrounded them as of secret operation going on behind the scenes. तो कहा जा रहा है कि अचानक से पीपल व जो पीपल एंड कुछ जो अलग अन्य पेड़ थे उनमें हलचल होने लगी। स्टर मतलब हिलना, तो सारे पेड़ जो थे हिलने लगे और उनके चारों ओर ऐसा लग रहा था कोई सीक्रेट ऑपरेशन चल रहा है। उनके चारों ओर रहस्य छाया रहा, जबकि पर्दे के पीछे गुप्त कार्य चलता रहा। गुप्त कार्य क्या चल रहा था भाई? और मुझे उन पर सब जगह हर बिंदु झांकते हुए देखकर आश्चर्य भी हुआ। कहने का मतलब है, ये बताना चाह रहे हैं इन सब लाइन से कि भाई स्प्रिंग जो ऋतु थी, यानी कि वसंत ऋतु थी, उसका आगाज हो चुका था और उन्होंने सारे पेड़ों को घेर रखा था और एक तरीके से वो तब तक नग्न अवस्था में खड़े रहे जब तक स्प्रिंग ऋतु नहीं आई, वसंत ऋतु नहीं आई, और उसके बाद से पत्तियाँ आने लगी होंगी। And I would be startled to find little bits of green peeping out all over them, है ना। तो इसका मतलब वही है, चीज़ बताई जा रही है, भौचक्का। स्टार्टल्ड मतलब होता है भौचक्का होना। तो मैं इन सब चीज़ों को देखकर आश्चर्य हो रहा था कि आखिर हो क्या रहा है, उनके चारों ओर क्यों ऐसे सीक्रेट ऑपरेशन टाइप का चल रहा है। It was a gay and cheering sight, यानी कि यहाँ पे इसका मतलब समझा दूँ, गे मतलब खुशमिजाज होता है, है ना, और आनंद में कह लीजिए। तो बोला जा रहा है कि यह जो था ना बहुत ही प्रसन्नता भरा दृश्य था। And then very rapidly the leaves would, है ना, the leaves would come out in their millions and glisten in the sunlight and play about in the breeze. तो कहा जा रहा है कि बहुत ही तेज़ी से लाखों की संख्या में उसके पत्ते बाहर आ गए एंड धूप में चमचमाएंगे, है ना, और धूप में चमचमाएंगे, साथ ही साथ play about in the breeze, यानी कि जो हल्की हल्की मध्यम हवा चलती है उसमें खेलेंगे।
How wonderful is the sudden change from bud to leaf. और यह बड यानी कि कली से पत्ती बनने का जो सफ़र होता है कितना सुंदर होता है ये चेंज। तो आप देख ही सकते हैं कि आप भी इस चीज़ में खो गए होंगे कि किस तरीके से जो जवाहरलाल नेहरू है उनकी थिंकिंग, थिंकिंग थी कि एक पेड़ को भी उन्होंने इस तरीके से स्प्रिंग ऋतु को समझाने के लिए एग्जाम्पल लिया और एक कहानी पेश की हमारे सामने। तो इस तरीके से उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी और साथ ही साथ ये भी बता रहे हैं कि ये जो चैप्टर है वो सारी चीज़ें कैद में थी जिनको उन्होंने अपने शब्दों के ज़रिए, अपने, आ, फीलिंग्स के ज़रिए इस ऑटोबायोग्राफी में लिखा है। तो अब हम जा रहे हैं अगला सिक्स्थ पैराग्राफ पढ़ने, जो कि है, है ना, I had never noticed before that fresh mango leaves are reddish brown, russet colour remarkably like the autumn tints on the Kashmir hills, but they change color soon and become green. यहाँ पे, अ, जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि उन्हें इससे पहले ये पता नहीं था कि जो फ्रेश मैंगो होते हैं उनके जो कलर होते हैं वो रेडिश ब्राउन रसेट कलर के होते हैं। रसेट कलर यानी कि जो चॉकलेट कॉफ़ी के रंग का होता है उसे हम रसेट कलर बोलते हैं। और वो कहना चाह रहे हैं कि इससे पहले मुझे पता ही नहीं था, मतलब उन्होंने ऐसे ही कभी देखा कि जो फ्रेश ताज़े मैंगो हैं उनकी जो पत्तियाँ होती हैं रेडिश ब्राउन गेरुए कलर की होती हैं और कॉफ़ी के रंग की होती है, remarkably like the autumn tints on the Kashmir hill. और वो कहना चाह रहे हैं मतलब देखा जाए तो ऐसा लगता है कि कश्मीर की पहाड़ियों की जो हेमंत में, आ, जो मौसम होता है उस तरीके का हल्का हल्का कलर उनको फील होता है। टिंट्स मतलब हल्का रंग, है ना। अब है कि but they change colour soon and become green. वो कहने का मतलब है कि उन कहते हैं कि ये जो कलर है तुरंत ही बहुत जल्दी ही ये चेंज हो जाता है और पूरे तरीके से ग्रीन हो जाता है। बात ये है कि आपने अक्सर देखा होगा कि जो पेड़ होते हैं आम के, उसमें आपने देखा होगा जो नई नई कोमल पत्तियां आती हैं वो कुछ ऐसी कलर की होती हैं, ब्राउनिश कलर लिए हुए, है ना। तो उसी चीज़ की ये व्याख्या कर रहे हैं इस पैराग्राफ में, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या है सेवेंथ पैराग्राफ में कि the monsoon rains were always welcome for they ended the summer heat, but one could have too much of a good thing and Dehradun is one of the favourite haunts of the rain god. क्या कहा जा रहा है इसमें? यहाँ पहले पैराग्राफ में कहा जा रहा है कि जो मानसून होती थी देहरादून की, वह जो थी उस समय की गर्मियों को शांत तो कर देती थी, मतलब एक तरीके से अच्छा होता था उस समय का मानसून का जो बारिश होता था वो अच्छा होता था, आपको गर्मी से निजात दिलाती थी। लेकिन यहाँ कहा जा रहा है कि but one could have too much of a good thing and Dehradun is one of the favourite haunts of the rain god. Haunts मतलब अड्डा। तो कहा जा रहा है कि चलो भाई ठीक है, गर्मी में बिता दी, गर्मी मतलब गर्मी से निजात दिला दी यहाँ की मानसून ने, लेकिन हर एक चीज़ का अत्यधिक होना नुकसानदायक होता है या फिर पीड़ा, पीड़ादायक होता है, आप कह सकते हैं। तो वही बोला जा रहा है too much of a good thing, यानी कि देहरादून में इस चीज़ की बहुत अति हो जाती थी, यानी कि बारिश इतनी ज़्यादा आती थी कि लोगों को दिक्कत होती थी। और जाहिर सी बात है जो लोग जेल में रह रहे हैं उनके लिए तो और, क्योंकि यहाँ पे तो जवाहरलाल नेहरू अपने बारे में बता रहे हैं, अपने जेल की व्यथा जो भी थी वो सब चीज़ें बता रहे हैं। तो हुआ क्या कि जब ये बारिश आती थी तो कहा जा रहा है कि भगवान का एक तरीके से देहरादून जो है बारिश का अड्डा हो जाता था। ऐसा क्यों कहा जा रहा है अगले लाइन में पता चलेगा, क्योंकि within the first 5 or 6 weeks of the break of the monsoon we would have about 50 or 60 inches of rain. यानी कहा जा रहा है कि बरसात के 5 से 6 सप्ताह पहले का जो मानसून का मौसम होता था ना, उसी समय क्या होता था, 50 से 60 इंच की रेनफॉल होती थी। आपको पता हो तो बारिश को नापा इसी तरीके से जाता है कि कितने इंच तक आपकी, अ, डेप्थ तक पानी भर रहा है, है ना, एक लेवल पे नापा जाता है, वो बताता है कि बारिश की मात्रा कितनी ज़्यादा है। तो कहने का मतलब है कि बारिश भगवान मतलब जो है ना, ये देहरादून पे उनका अड्डा बना हुआ है बारिश के मामले में। तो एक तरीके से अत्यधिक होना नुकसानदायक होता था। क्यों? क्योंकि इतनी पाँचवें छठे वीक में ही, मतलब 5-6 वीक पहले ही बारिश का इतना ज़्यादा हो जाना नुकसानदायक होता था। कैसे? आगे देखिए, एंड इट, है ना, and it was not pleasant to sit cooped up in a little narrow place trying to avoid the water dripping from the ceiling or rushing in from the window. मतलब कहने का मतलब है भाई जवाहरलाल नेहरू तो अपने जेल कोठरी में रह रहे थे, तो वही कहा जा रहा है कि ये कुछ आनंददायक नहीं होता था, इतनी तेज़ बारिश हो रही हो और आप कूप्ड अप, कूप्ड अप मतलब कैद करके आदमी जो रहता है ना कैद में, जैसे ऑब्वियसली वो कैद में थे, तो ऐसा लगता था कि आप जो है ना इस बारिश की वजह से आप कहीं छत से टपकते हुए, खिड़कियों से आते हुए जो पानी है उनसे बचने का प्रयास करते हुए एक बहुत ही तंग एरिया में, है ना, नैरो प्लेस, बहुत कम से जगह में आप पानियों से बचने का मतलब एक तरीके से रास्ता तलाशते थे, ये कह सकते हैं कि बचने का प्रयास करते थे। और एक जगह बैठकर, अ, इस चीज़ को कोई आनंद नहीं लेगा, है ना। तो वो चीज़ आपको बताना चाह रहे हैं वो कि एक तरीके से उनके लिए जो ये वर्षा का मौसम था वो कुछ खास नहीं था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आठवां पैराग्राफ क्या है कि autumn again was pleasant and so was the winter except when it rained. क्या कहना चाह रहा है इसमें कि ऑटम यानी कि जो वसंत, सॉरी हेमंत ऋतु जो होती थी ना, वो एक तरीके से दोबारा आती थी तो बहुत आनंददायक होती थी, अच्छा लगता था उसमें। And so was the winter, और हाँ वर्षा की, सॉरी विंटर यानी कि शीतकाल ऋतु यानी कि ठंड के समय में भी वहाँ पे मौसम थोड़ा अच्छा होता था, एक्सेप्ट व्हेन इट रेन, मतलब बस इसी चीज़ को छोड़कर कि वहाँ बारिश होती है, इस वर्षा ऋतु को छोड़कर बाकी सारे मौसम लगभग बहुत अच्छे होते थे, आनंददायक होते थे।
अब आगे है कि with thunder and rain and piercing cold winds one longed for a decent habitation and a little warmth and comfort. तो कहा जा रहा है कि अगर हम बिजली की कड़क, है ना, विथ थंडर, थंडर मतलब बिजली का कड़कना, और वर्षा रेन, है ना, और पियर्सिंग कोल्ड विंड ठंडी तीखी पवन कह सकते हैं, इन सब के कारण क्या होता था, one longed for a decent habitation, है ना, कि किसी अच्छे से रहने के स्थान व थोड़ी सी गर्मी और आराम की इच्छा होती थी लोगों की। यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं कि इन सब चीज़ों की वजह से किसी अच्छे स्थान, किसी अच्छे से रहने के स्थान व आराम की इच्छा होती थी लोगों की कि भाई यार थोड़ा अच्छा जगह मिल जाता रहने को। Occasionally there would be a hail storm, hail storm मतलब ओलावृष्टि, ओले पड़ते हैं ना उसको हेल स्टॉर्म बोलते हैं। With hail stones bigger than marble coming down on the corrugated, corrugated iron roofs and making a tremendous noise, something like an artillery bombardment. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि कभी-कभी तो ऐसा लगता था कि वहाँ पे जो बारिश होती थी तो बारिश में जो ओले पड़ते थे ना, ओले पड़ते थे तो वो कुछ ऐसे बड़े-बड़े मार्बल से भी बड़े टुकड़ों जैसे गिरते थे, कंचों जैसे, है ना। और ऐसा लगता था कि, अ, कोरुगेटेड, कोरुगेटेड मतलब, अ, कह सकते हैं ना नालीदार जैसा स्ट्रक्चर होता है, तो कोरुगेटेड आयरन रूफ यानी कि लोहे की नलीदार, अ, कुछ स्ट्रक्चर बना होता है। जैसे आप जानते हैं आप जो करकट की जो चीज़ें होती हैं वो ऐसी ही होती हैं। तो वहाँ पे बोला जा रहा है कि जब ये ओले बढ़ते थे तो उनकी जो आवाज़ होती थी ना, जो शोर मचाते थे वो गिरते थे, तो ऐसा लगता था something like an artillery bombardment. तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है आर्टिलरी बॉम्बार्डमेंट का मतलब होता है कि तोपखाना, आर्टिलरी मतलब तोपखाना। ऐसा लगता था कि तोप की वर्षा हो रही है, तोप वाले बमों की वर्षा हो रही थी, ऐसी आवाज़ आती थी, है ना। तो उन्होंने यहाँ पे फिर से समझाया कि किस तरीके से उन्होंने स्प्रिंग सीजन, ऑटम सीजन को फील किया, है ना। स्प्रिंग सीजन को तो पहले बता दिया था उन्होंने, ऑटम सीजन को कैसे उन्होंने फील किया उसको यहाँ पे व्याख्या किया है। चलिए अब नाइन्थ वाले पैराग्राफ में चलते हैं कि I remember one day particularly, it was the twenty fourth of December 1932। उन्हें एक दिन का याद आता है, 24 दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ बत्तीस की बात है। There was a thunderstorm and rain all day. उस दिन बहुत ज़्यादा बिजली कड़की थी और पूरे दिन बारिश हुई थी। And it was bitterly cold, और बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही थी। बिटरली मतलब, मतलब तीखी। Altogether it was one of the most miserable days from the bodily point of view that I have spent in a jail. कहा जा रहा है कि, अ, एक तरीके से माना जाए तो शरीर की दृष्टि से, है ना, वह मेरे जेल में काटे सभी दिनों से अति अत्यधिक दुखदायक था।
In the evening it cleared up suddenly and all my misery departed when I saw all the neighboring mountains and hills covered with a thick mantle of snow. तो कहा जा रहा है कि शाम के समय आसान अचानक से क्या हुआ, आसमान जो था बिल्कुल साफ हो गया, है ना। और मेरी जो उदासी थी, ये कह रहे हैं, मेरी जो उदासी थी अचानक से समाप्त हो गई जब मैंने पास के पहाड़ों को बर्फ़ की ओढ़नी से ढके हुए देखा। क्योंकि भाई बारिश हुई थी तो कड़ाके की जो बर्फ़ वगैरह पड़ी हुई उससे वो बिल्कुल ढक गया था और कुछ प्रतीत नहीं हो रहा था। The next day, Christmas Day, was lovely and clear and there was a beautiful view of snow covered mountain. और अगले ही दिन जो क्रिसमस का दिन था वह बहुत ही सुंदर व साफ दिन था और बर्फ़ से ढके हुए जो पहाड़ थे उनका सुंदर दृश्य देखने योग्य था, है ना। तो वो एक तरीके से थोड़ा सा क्रिसमस की झलकी भी ले आए इस आपके स्टेंजा में, पैराग्राफ में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वो कहते हैं क्या कि prevented from indulging in normal activities we became more observant of nature's ways. देखिए यहाँ पे इंडल्जिंग इन का मतलब तो पता ही है, किसी चीज़ में भाग लेना। तो देखिए एक बहुत मतलब कितनी गहरी बात बोली इन्होंने इस लाइन के जरिए, ध्यान दीजिएगा कि prevented from indulging in normal activities. देखिए आप नॉर्मल लाइफ बिता रहे हैं, आप जेल में नहीं हैं, है ना। आप हम सब बहुत ही नॉर्मल लाइफ बिता रहे हैं, उस नॉर्मल लाइफ में हम हर एक चीज़ एक्सपीरियंस करते हैं। फैमिली हो गया, आपके दोस्त हो गए, उन सब के बारे में हम जानते हैं, उनके बारे में समझते हैं, उनको फील करते हैं, है ना। लेकिन अगर ये जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ हम कर रहे हैं अपने आम दिन आम दिनचर्या में, अगर इसी चीज़ को रिलेट करते हैं एक जेल में बिताने वाले कैदी के साथ, समय को बिताने वाले कैदी के साथ, तो उसे इन सारे नॉर्मल एक्टिविटी से तो आप क्या कहते हैं दूर कर दिया गया है। तो कहा जा रहा है prevented from indulging in normal activities, यानी कि नॉर्मल एक्टिविटीज से जवाहरलाल नेहरू बोल रहे अपने आप को कि हमें वंचित करते हुए, दूर करते हुए हम उस पर कोई पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे थे। इस वजह से क्या हुआ कि we came we became more observant of nature's ways. जाहिर सी बात है जब कुछ और चीज़ मिल ही नहीं रहा है तो किस चीज़ को ध्यान से गहन करेंगे, मतलब अपना थिंकिंग लगाएंगे, अपनी सोच किस चीज़ पे निर्भर करेंगे। तो उन्होंने कहा कि जब इन सब चीज़ों में नॉर्मल एक्टिविटीज़ में हमें प्रिवेंट किया गया पार्ट लेने से, तो हम लोग बहुत ज़्यादा एक तरीके से निरीक्षण करने वाले बन गए। किसको? नेचर्स वेज, यानी कि प्रकृति के ढंगों को समझने में हम बहुत निपुण हो गए, बहुत अच्छे उसमें हो गए हम, है ना। We watched also the various animals and insects that came our way. हम अपने रास्ते में, है ना, हम उन विभिन्न पशुओं और कीटों को देखने लगे जो हमें दिखाई पड़ते थे। As I grew more observant, I noticed all manners of insects living in my cell or in the little yard outside. कहा जा रहा है जैसे जैसे मेरा मतलब समय बीतने लगा, मैंने अब अनुभव किया, है ना, मैं अधिक निरीक्षक बन गया हूँ, यानी कि I am क्या कह रहे हैं, आई ग्रू मोर ऑब्जर्वेंट। और ऑब्जर्वर मतलब तो निरीक्षण करना होता है, तो मैं एक बहुत ज़्यादा इस फील्ड में आगे आ गया हूँ, मैं अधिक निरीक्षक बन गया हूँ। और अपने कोठरी, इस वजह से ऑब्जर्वेंट बनने से मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे ऐसा नोटिस हो रहा है, ज्ञात हो रहा है कि मैं अपनी कोठरी यानी कि जो सेल है और उसके बाहर का जो आँगन है उसमें रहने वाले जो इंसेक्ट्स हैं उनको बहुत क्लोज से जानने लगा हूँ, है ना। फिर है कि I realise that I while I complained of loneliness that yard which seemed empty and deserted was teeming with life. यानी कि मैंने अनुभव किया कि जबकि मैं अप-, अपने अकेलेपन को शिकायत करता था, है ना, अप-, अपने अप-, अकेलेपन की शिकायत करता था, वह आँगन जो खाली व वीरान लगता था वह ज-, जीवन से भरपूर हो चुका था। क्यों? क्योंकि अब वो उन सब चीज़ों के बारे में सोचते थे, जाहिर सी बात है, है ना। All these creeping or crawling or flying insects lived their life without interfering with me in any way, and I saw no reason why should I interfere with them. तो वो कहने चाह रहे हैं कि हर प्रकार के रेंगने वाले कीट मेरे काम में कोई बाधा डाले बिना अपना जीवन व्यतीत कर रहे थे, है ना। वो इन सब चीज़ों पर रोशनी डाल रहे हैं और कह रहे हैं कि वो बिना हमारे, हमारी चीज़ों को तंग किए, है ना, छेड़े छाड़े, वो अपने जीवन व्यतीत कर रहे थे और मुझे उनके जीवन में दखल देने का कोई कारण दिखाई नहीं पड़ रहा था, इसलिए मैं भी उन लोगों को बहुत बारीकी से ऑब्जर्व कर रहा था। ये इनकी लाइन है, है ना, जवाहरलाल नेहरू की। But there was continuous war between me and bedbugs. अब ये कहते हैं लेकिन भाई एक चीज़ थी वो मेरे साथ बहुत खटकती थी कि मेरी और खटमलों के बीच में लड़ाई, है ना। फिर कहते हैं मॉस्किटोज मक-, अ, मच्छरों के साथ भी थी और कुछ हद तक फ्लाइज मक्खियों के साथ भी, ठीक है। Wasps and hornets I tolerated and there were hundreds of them in my cell. कहा जा रहा है कि ये कह रहे हैं कि मेरे और उनके बीच में एक तरीके से, अ, जो भिंड है, है ना, जो मैंने बताया था ततैया जो होती है, जो बिरनी बोलते हैं, और उसको सहन कर लेता था, है ना। कह रहे हैं ना wasp and hornets I tolerated, मैं तो सहन कर लेता था, है ना, और वह मेरे कैट कोठरी में सैकड़ों की मात्रा में हो गए थे। There had been a little tiff between us when in inadvertently I think a wasp had stung me. मतलब कह रहे हैं कि एक बार तो मेरे और उनके बीच में एक छोटा सा झगड़ा हो गया था जब एक भिंड ने मेरे विचार में, है ना, अनजाने से डंक मार दिया था, है ना। तो आगे बढ़ते हैं। In my anger I try to exterminate the lot, but they put up a brave fight in defence of their temporary home.
कहा जा रहा है कि मैं अपने गुस्से में, है ना, एक तरीके से क्रोध में आके मैंने उनकी, जो उनका छत्ता होता है उसको नष्ट करने का प्रयास किया, परंतु आप कह सकते हैं कि उन्होंने अपने अस्थायी घर की रक्षा करने के लिए वीरता से मेरा मुकाबला किया, है ना। विच प्रोबेबली लिखा है कि which probably contained their eggs and I desisted and decided to leave them in peace if they did not interfere with me anymore. तो उसके बाद से संभवतः उन्होंने एक तरीके से अपने उनके अस्थायी घर को उन्होंने शांति से रहने देने का निश्चय किया कि चलो यार ठीक है, ये इतने प्रयास कर रहे हैं अपने घर को बचाने के लिए तो हमें उनको छोड़ देना चाहिए। और उनको उन्होंने ये सोच कर रहने दिया कि चलो वो आगे से मुझे तंग नहीं करेंगे तो मैं इन्हें छोड़ देता हूँ, ठीक है। For over a year after that I lived in the cell, मतलब एक साल बीतने के बाद उस सेल में रहने के बाद, surrounded by these wasps and hornets and they never attacked me and we respect each other. मतलब एक साल रहने के बाद पता चला कि नहीं यार, उन्होंने दोबारा उन्होंने अटैक नहीं किया और वो दोनों शांति से रह सकते थे, ठीक है। चलिए इलेवेंथ पार्ट आता है अब कि bats I didn't like but I had to endure them, यानी कि बैट्स यानी कि जो चमगादड़ होते हैं, एंड्योर मतलब होता है सहना। तो कह रहे हैं कि चमगादड़ तो मुझे पसंद नहीं थी वैसे, लेकिन उन्हें सहन करना पड़ता था, है ना। They flew soundlessly in the evening, है ना, वो बिना आवाज़ किए शाम को इवनिंग डस्क, जब आपका सायकाल का समय होता है, गोधूली वेला होती है, उस समय वे लोग बिना ध्वनि के उड़ते थे। And one could just see them against the darkening sky, और अंधेरा बढ़ते ही आकाश में उड़ते हुए उन्हें कोई भी देख सकता था। Eerie things I had a horror of them, है ना, eerie things I had a horror of them, यानी कि कहने का मतलब क्या है कि ये जो डरावने वाले, ईरी का मतलब होता है डरावना, है ना, मतलब डरावनी चीज़ें थी ये। I had a horror of them, यानी कि आ, मुझे उनसे बहुत ज़्यादा भय लगता था। They seem to pass within an inch of one's face. आपको ही पता है कि आपने अक्सर एक्सपीरियंस किया होगा कि जो चमगादड़ होते हैं बहुत नज़दीक से शाम के समय जाते हैं, आपके चेहरे के पास से, आपके शरीर के पास से गुजरते हैं, तो आप आदमी डर सा जाता है थोड़ा कि वो ऐसा लगता था एक इंच दूरी से ही जा रहे हैं। And I was always afraid that they might hit me, मुझे ऐसा लगता था वो मुझे हिट कर देंगे। Higher up in the air pass the big bat the flying foxes, यानी कि ऊपर आकाश में बड़ी चमगादड़ें जो थी उड़ने वाली लोमड़ियाँ जैसी गुजरती थी वो, है ना, ऐसा लगता था वो लोमड़ी हैं। चलिए अगला पैराग्राफ पढ़ते हैं। I use to watch the ants and the white ants and other insect by the hour. तो अब कह रहे हैं कि भाई अभी तक तो उन्होंने चमगादड़ के बारे में बात कर ली, फिर उन्होंने वो ततैयों के बारे में भी बात करी थी, अब वो बात लेकर आते हैं चींटियों व दीमक वगैरह पे, ये छोटे छोटे कीट हैं तो उन पे आते हैं। तो वो कहते हैं कि मैं घंटों तक चींटियों व दीमक व अन्य कीटों को देखा देखता रहता था, है ना।
And the lizards as they crept about in the evening and stalked their prey and chased each other. और मैं छिपकलियों को भी देखा, देखता रहता था जब वे शाम को इधर उधर घूमती थी और अपने शिकार पर घात लगाती थी। Wagging their tails in a most comic fashion. Wagging मतलब हिलाना होता है, और जो वो छिपकलियाँ थीं उनको देखते थे और वो देखते थे कि कैसे वो छिपकलियाँ अपनी पूंछ को हास्यकर ढंग से हिलाते हुए, मतलब कॉमिक मतलब हंसी मजाक वाला, ऐसा लगता था, हंसी आ जाती थी, हंसी छूट जाती थी उनकी पूंछ को हिलाने के स्टाइल को देखकर उनको, है ना। Ordinarily they avoided wasps, but twice I saw them stalk them with enormous care and seize them from, from the front. तो कह रहे थे कि साधारणतः वे ततैयों से दूर रहती थी। कौन? छिपकलियाँ, क्योंकि आपको पता है छिपकलियाँ इंसेक्ट्स को खाती हैं, तो कीड़े मकोड़ों को खाती थी, तो छ-, जो ततैयाँ हैं वो भी तो कीड़े मकोड़े हैं। तो कह रहे थे कि अधिकतर मैंने नोटिस किया था कि वो ततैयों से थोड़ा दूर ही रहती थी, परंतु दो बार मैंने देखा उन्हें बड़ी सावधानी से उन पर घात लगाकर आगे से पकड़ते देखा, वो फ्रंट से उन पर अटैक करती थी छिपकलियाँ। फिर है कि I do not know if this avoidance of the sting was international, intentional और एक्सीडेंटल। तो वो कह रहे हैं इंटेंशनल मतलब जानबूझकर होता है और एक्सीडेंटल मतलब संयोगवश होता है। तो कहा जा रहा है कि आ, मैं ये नहीं जानता था कि डंक से ऐसे बचना उन्होंने जानबूझकर किया था या फिर संयोग संयोगवश हो गया था कि कैसे उन्होंने लिजर्ड्स ने उन पर अटैक किया था, किस पे, ततैयों पे। तो चलिए यहाँ पे भी उन्होंने जो भी चीज़ें थी चींटियों, ततैयों और छिपकलियों के बारे में जो भी चीज़ उनकी थी उन्होंने भी डिस्कस किया कि उनके दिमाग में ये चल रहा है कि ये देखिए ये सारी एनिमल्स जो हैं प्रिजन में ही हैं। तो इसीलिए इस चैप्टर का नाम दिया गया कि उन्होंने प्रिजन में क्या-क्या एनिमल्स को देखा, किस तरह वो व्यतीत कर रहे हैं अपने जीवन को, उसको उन्होंने डिस्कस किया। चलिए अब आगे चलते हैं थर्टीन पैराग्राफ के कि देन यहाँ पे लिखा है कि देन देयर वर स्क्वेरल्स। अब भाई वो आ गए गिलहरियों पे। Then there were squirrels, crowds of them if trees were about. तो कह रहे हैं वहाँ गिलहरियाँ भी थी, यदि आसपास पेड़ होते तो उनकी वहाँ भीड़ भी थी, है ना। They would become very venturesome and come right near us. Venturesome है ना, इसका मतलब होता है साहसी। तो कहना चाह रहे हैं कि वे बड़ी साहसी बन जाती है और बिल्कुल हमारे समीप आ जाती है। In Lucknow jail I used to sit reading almost without moving for considerable periods. अब वो बात करते हैं लखनऊ की जेल की। जब उनको लखनऊ जेल में ट्रांसफ़र किया गया था या फिर किसी कारणवश उन्हें लखनऊ जेल जाना पड़ा था, तो आई यूज टू सिट, वो कहते हैं कि मैं, आ, घंटों बैठकर पढ़ाई किया करता था विदाउट मूविंग कंसिडरेबल पीरियड्स, मतलब काफ़ी समय तक बिना हिले डुले में पढ़ता रहता था। And a squirrel would climb up my leg and sit on my knee and have a look round. और एक गिलहरी जो थी, है ना, मेरी टांग पर चढ़कर मेरे घुटने पर बैठकर इधर उधर देखती थी। And then it would like and then it would look into my eyes and realize that I was not a tree और whatever it had taken me for. यानी कि फिर वो मेरी आंखों में देखती और तब उसे पता चलता कि मैं तो पेड़ नहीं हूँ और या वह कुछ ना था जो उसने मुझे समझा था, ऐसा कुछ जो समझा था वो मैं नहीं हूँ, है ना।
Fear would disable it for a moment and then it would scamper away. यानी कि इसका मतलब है डिसेबल मतलब तो पता ही है, निष्क्रिय कर देना, और स्कैम्पर का मतलब होता है फुर्ती से भाग जाना, है ना। स्कैम्पर का मतलब होता है फुर्ती से भाग जाना। तो कहता है कि जब उन्हें, जब गिलहरियों को पता चलता था अरे यार ये तो पेड़ नहीं है, ये तो इंसान है, तो जो ये थी ना वो फुर्ती से भाग जाती थी, क्योंकि अब तो वो डर चुकी होती थी, इसलिए वो भाग जाती थी। Little baby squirrel would sometimes fall down from the trees. कभी कभी तो छोटी जो गिलहरियाँ होती थी ना, बेबी स्क्वेरल्स, वो पेड़ों पे से गिर भी जाती थी। The mother would come after them, roll them up into a little ball and carry them off to safety. जो उनकी गिलहरियों की माँ होती थी उन्हें घुमा घुमा कर छोटी सी गेंद सा बना लेती थी और उठा उठा कर सुरक्षित स्थान पर ले जाया करती थी। Occasionally the baby got lost, यानी कि ऐसा होता था कि कभी कभी बच्चा गुम भी हो जाता था। One of my companion picked up three of this lost baby squirrel and looked after them. और मेरे एक साथ में वाले जो इंसान था उन्होंने तीन गुम हुए बच्चे को उठाया और उनकी देखभाल भी की थी। किसकी? गिलहरियों की। फिर है कि they were so tiny that it was a problem feeding them. और वहाँ तक ये इतने छोटे गिलहरियाँ उनको मिली थी कि उनको खाना खिलाने में भी दिक्कत हो रही थी। The problem was the problem was however solved rather ingeniously. Ingeniously मतलब इंजीनियसली मतलब बड़ी चतुराई से। तो कहा जा रहा है जो प्रॉब्लम थी ना दूध पिलाने की, वो समस्या बहुत ही चतुराई से उन्होंने सॉल्व कर लिया। कैसे? A fountain pen filler with a little cotton wool attached to it made an efficient feeding bottle. यानी कि एक फाउंटेन पेन की जो ट्यूब थी ना, उसके साथ थोड़ी सी रुई लगाने से वो बहुत ही सफलतापूर्वक बच्चों को दूध पिलाने वाली दूध बोतल बना दी उन्होंने। तो इस तरीके से उन्होंने ये सब व्याख्या किया कि किस तरीके से उनका जो ओपिनियन था गिलहरियों को लेकर, उनकी फीलिंग्स को समझाया उन्होंने, कैसे वहाँ पे दिन व्यतीत हुए उनके गिलहरियों के साथ, उन्होंने भी इस थर्टीन पैराग्राफ में बताया। आगे बढ़ते हैं। पीजन्स, अब भाई बात आती है कबूतरों की। Pigeons abounded in all the jails I went to except in the mountain prison of Almora. कहते हैं कि अल्मोड़ा के जेल को छोड़ दिया जाए तो हर जगहों पे उनको, हर जेलों में कबूतर मिले ही थे, है ना। अबाउंडेड मतलब भरपूर संख्या में थे, है ना। There were thousands of them, वो लोग हज़ारों की संख्या में थे। Sometimes the jail official would shoot them down and feed on them. कभी कभी तो जो वहाँ के जेल के ऑफिशियल अधिकारी थे वो लोग उन कबूतरों को शूट करते थे, मार देते थे गोली, और उसको खा भी जाते थे। There were mynas of course, मैना भी थे वहाँ पे वास्तव में। दे आर टू, है ना, they are to be found everywhere, वो तो हर जगह दिखे जा सकते हैं। A pair of them nested over my cell door in Dehradun. उनमें से एक मैना की जो जोड़ा था वो मेरे देहरादून के सेल के ऊपर उन्होंने अपना डेरा जमाया था। And I used to feed them, और मैंने उन्हें खिलाया करता था। They grew quite tame and if there was any delay in their morning or evening meal they would sit quite near me and loudly demand their food. वो कहते हैं कि आ, वो जो थे ना मतलब वो जो जोड़े उन्होंने घोंसले के पास रखते थे, रह-, रहते थे, वो लोग पालतू बन गए थे। टेम मतलब पालतू, है ना, वो लोग एक तरीके से पालतू से बन गए थे। और अगर उनका खाना में थोड़ा भी मैं देरी करता था, सुबह और शाम के खाने में देरी करता था, तो चुपचाप मेरे नज़दीक आ जाते थे और भाई खाने की डिमांड करने लगते थे चिल्ला चिल्ला के। It was amusing to watch their signs and listening, listen to their impatient cries. तो इम्पेशेंट मतलब होता है रेस्टलेस, यानी अधीर हो उठना। तो वो कह रहे हैं कि ये जो चीज़ थी ना कि जो मेरे पास बैठ के चिल्लाने लगते थे, अपने भोजन की मांग करते थे, उनके इन संकेत और उनकी जो अधीर पुकार थी मुझे सुनने में बड़ा मज़ा आता था, वो ऐसा कहते हैं। तो चलिए अब बात तो हो गई कबूतरों की, अब बात आती है उनके हिसाब से नैनी, है ना, in, sorry in Naini there were thousands of parrots. अब बात आती है तोतों की। तो भाई अब वो कहते हैं कि जब मैं नैनी में था तो वहाँ पे हज़ारों की संख्या में तोतों थे, तोते थे, और and large number of them lived in the crevices of my barrack wall. तो क्रेविसेस का मतलब होता है, है ना, कि आपका जो दरारें होती हैं, तो वो कह रहे हैं कि उन दरारों में बैरक वॉल जो दीवार होती है, जेल की जो दीवार होती है, बैरक की वॉल होती है, उनकी दरारों में ना हज़ारों की संख्या में वो रहते थे। कौन? तोते। Their courtship and love making was always a fascinating sight. Fascinating मतलब मनमोहक, है ना, और कोर्टशिप मतलब प्रणय याचना, time taking to know each other, ठीक है। तो देयर कोर्टशिप, किसकी कोर्टशिप? जो ये तोते थे, है ना, उनका प्रणय याचना करना और प्रेम करना सदा मनमोहक होता था, है ना। And sometimes there were fierce quarrel between two male parrots over a lady parrot. अब ये भी होता था, फियर्स मतलब गुस्सा होता है, तो उन वो जो थे ना नेहरू जी, वो ये भी देखा करते थे कि कभी-कभी तो लड़ाई हो जाती थी दो एकदम गुस्सैल तोतों के बीच में, मेल तोतों के बीच में एक लेडी को देखकर, लेडी पैरोट को देखकर, है ना। Who sat calmly by waiting for the result of the encounter and ready to grant her favors to the winner. बताओ, मतलब यहाँ पे भी उन्होंने एक ऐसा चीज़ बताया, वो बता रहे हैं कि उनके बीच में लड़ाई होती थी और जो <laughs> लेडी पैरोट था ना, लेडी पैरोट थी ना, वो देखती थी बड़े शांत स्वभाव से, सेट कामली, और वेट करती थी रिजल्ट का कि भाई कौन जीतेगा, और उसको वो अपना बताएगी कि हाँ भाई आप जीत चुके हो, जिसको विजेता की पत्नी बनने की तैयार रहती थी वो एक तरीके से, है ना। तो ये बहुत अच्छा सा लगा, फनी सा था थोड़ा, लेकिन हाँ जो भी चीज़ उन्होंने, उन्होंने यहाँ पे शेयर की। आगे चलते हैं 16 पैराग्राफ में क्या लिखा है कि Dehradun had a variety of birds and there was a regular jumble of singing and lively chattering and twittering and high above it all came the koel's plaintive call. कहा जा रहा है कि जंबल, जंबल मतलब, मतलब मिक्सचर होता है, है ना। प्लेन, प्लेंटिव का मतलब होता है दर्द भरा, है ना, प्लेंटिव। यहाँ पे जंबल तो आपको, आपको बता दिया, जैसे मिक्सचर, है ना। और यहाँ पर जो है प्लेंटिव, प्लेंटिव मतलब दर्द भरा, सॉरोफुल, है ना। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि देहरादून में विभिन्न प्रकार के पक्षी थे और वहाँ सदा गाने चहचहाने की घाल मेल रहता था, यानी कि मिक्सचर रहता था। और इनसे ऊपर जो कोयल की दर्द भरी पुकार सुनाई देती थी, है ना, मतलब कुल मिला के कोयल सब पे हावी थी, है ना। During the monsoon and just before it the brain fever bird visited us, यानी कि कहा जा रहा है कि जब बरसात के दिनों में, है ना, या उससे तुरंत पहले जो एक होता है ब्रेन फीवर बर्ड, पागल पक्षी होता है कोई, वो हमारे पास आता था, है ना, और मैं शीघ्र ही समझ गया कि उसका यह नाम क्यों पड़ा था। And I realise soon why it was so named. क्यों पड़ा था ब्रेन फीवर, अब बताते हैं। It was amazing the persistence with which it went on repeating the same notes in day time and and night, in sunshine and in pouring rain. कहा जा रहा है कि ये बात मुझे शीघ्र ही समझ गया था मैं कि उसका नाम ये पागल पक्षी क्यों पड़ा था। क्यों? क्योंकि वो दिन रात धूप या वर्षा में लगातार एक ही पुकार करते रहता था। ये चीज़ देखकर मैं अचंभे में पड़ गया था, है ना। कोई भी मौसम हो उसमें वो एक ही चीज़ रट लगाए रखता था। We could not see most of these birds, we could only hear them as a rule, as there were no trees in our little yard. यानी कि वो कहते हैं कि उनमें से अधिकतम पक्षी जो थे हमें दिखाई नहीं पड़ते थे, हम केवल उनकी ध्वनि सुन सकते थे क्योंकि हमारे छोटे से प्रांगण में पेड़ तो थे नहीं। But I used to watch the eagles and the kites gliding gracefully high up in the air. लेकिन मैं वो जो बाज होते हैं, चील होते हैं, उनको मैं आकाश में उड़ते हुए आसानी से देख सकता था। Sometimes swooping down and then allowing themselves to be carried up by a current of air. कभी-कभी उनको मतलब नीचे झपटते हुए देखता था, फिर पवन के बहाव में ऊपर उड़ जाते थे, है ना। Often a horde of wild ducks would fly over our heads, यानी कि प्रायः बत्तखों के कोई झुंड हमारे सिरों के ऊपर उड़ते ही रहते थे, ठीक है। अभी उन्होंने वहाँ पे सिक्सटीन पैराग्राफ भी एंड कर दिया है। अब हम पढ़ेंगे सेवनटीन्थ पैराग्राफ, ठीक है। क्या है यहाँ पे? There was a large colony of monkeys in Bareilly jail. अब भाई बरेली जेल पहुँच गए ये। यहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा मात्रा में बंदरों की एक बड़ी सी बस्ती मिलती थी, है ना। And their antics were always worth watching. और उनके बीच में ना जो एंटिक्स यानी कि मस्खरापन होता था, फनी ट्रिक्स जो करते थे वो बंदर, है ना, तो वो उनके लिए एक तरीके से ना वो बहुत ही देखने योग्य होता था, वर्थ होता था, है ना। वन इंसिडेंट इम्प्रेस्ड मी, एक बार की जो घटना थी मुझे उससे मैं बहुत प्रभावित हुआ। A baby monkey manage to come down into our barrack, है ना। एक बेबी मंकी था, वो कैसे भी वो अपने आप को मैनेज कर पाया, है ना, और हमारी बैरक की तरफ वो आ गया।
Enclosure and he could not mount up the wall again. लेकिन वो अब दोबारा दीवार नहीं चढ़ पा रहा था। The warder and some convict overseers and other prisoners caught hold of him and tied a bit of a string round his neck. और फिर क्या हुआ, जब वो दीवार पर नहीं चढ़ सका तो वार्डन जो होते हैं और कुछ अपराधी ओवरसीयर जो होते हैं उन्होंने उसको पकड़ लिया और रस्सी का टुकड़ा उसके गले में बांध दिया। The parents of the little one saw all this from the top of the high wall and their anger grew. इनके जो पेरेंट्स थे, है ना, जिसके ये जो छोटे बंदर था जिसको बांध दिया गया था, उसके जो पेरेंट्स थे वो ऊपर पेड़ पे बैठ के सब कुछ देख रहे थे हाइट पे, और वो बहुत गुस्से में आ गए। ठीक है, Suddenly one of them, a huge monkey, jumped down and charged almost right into the crowd which surrounded the baby monkey. और अचानक से क्या होता है, उनमें से एक विशाल बंदर नीचे छलांग लगाता है और बच्चे बंदर को, है ना, घेरे खड़ी भीड़ पर अचानक से हमला कर देता है। ठीक है, अब देखिए क्या होता है। It was an extraordinary brave thing to do, for the warders had sticks and lathis and they were waving them about and there was quite a crowd of them. मतलब देखा जाए तो ऐसा करना अद्भुत वीरता का काम था उस बंदर के लिए, क्योंकि लोगों के हाथ में लकड़ी थी, छड़ी थी, लाठी थे और वो लोग उस पर वेव कर रहे थे, है ना। फिर क्या हुआ कि reckless courage triumphed and the crowd of humans fled terrified, leaving their sticks behind them. The little monkey was rescued. कहने का मतलब है अंत में दुस्साहस की ही विजय हुई और मनुष्यों की जो भीड़ थी वो भयभीत होकर लाठियाँ वहीं छोड़कर भाग गई और छोटा बंदर छुड़ा लिया गया उसके द्वारा। ठीक है, अब अगले पैराग्राफ पे चलते हैं। चलिए सेवनटीन पैराग्राफ तक तो ऐसे कुछ पक्षी जानवर उन्हें मिले जो उन्होंने बताए जवाहरलाल नेहरू ने, जो कि वो उनसे मिलना जुलना या फिर उनको देखना, उनके जीवन को जानना, वो सब देखना उनको पसंद था। लेकिन अब बात आती है एटीन पैराग्राफ में कुछ ऐसे विजिटर्स की, ऐसे जानवरों की जिसका आना लोगों को मतलब ये नहीं होता है, खुश नहीं होते उसको देखकर। कहने का मतलब है, लिखा है यहाँ पे, we often had animals visitor that were not welcome. मतलब ऐसे जानवर भी हमें मिल आते थे, आ जाते थे जिनका आना हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। स्कॉर्पियंस, भाई जानते हो आप तो बिच्छू है ना। Scorpions were frequently found in our cell. वो बहुत भारी मात्रा में बिच्छू जो है उनकी कोठरियों में पाए जाते थे, स्पेशली आफ्टर ए थंडरस्टॉर्म। जब भी बिजली होती थी, बारिश वगैरह होती थी, उसके बाद तो जाहिर सी बात है उन्हें मिलते थे बिच्छू वगैरह। It was surprising that I was never stung by one. और ये बहुत ही आश्चर्यजनक बात है कि इतनी ज़्यादा निकलने के बावजूद भी मुझे कभी किसी बिच्छू ने डसा नहीं था। For I would come across them in the most unlikely places on my bed. ये कह रहे हैं कि विशेषकर, है ना, आ, कहने का मतलब है यद्यपि मेरे उनसे आ, स्थानों पर भेंट होती रहती थी, जैसे कि बेड पे और सिटिंग ऑन ए बुक, जैसे कि कभी किताबों पे बैठे हुए मिल जाते थे, which I had just lined up, जिसको मैंने आ, क्या कहते हैं, उन्होंने लगा रखा था, बुक अपने पंक्ति में रख रखी थी। आई, है ना, आगे देखते हैं क्या लिखा है। I kept a particularly black and poisonous looking brute in a bottle for some time, feeding him with flies etcetera. And then when I tied him up on a wall with a string, he managed to escape. तो कह रहे हैं कि आ, मैंने एक विशेषकर एक विषैला दिखने वाला क्रूर, है ना, बिच्छू प्राणी कुछ समय तक एक बोतल में रखा, उसे मक्खियाँ खिलाते रहा और जब मैंने उसे एक डोरी से दीवार पर बांध दिया तो बच निकलने में सफल हो गया। I had no desire to meet him loose again and so I cleaned my cell out and hunted for him everywhere, but he had vanished. कह रहे हैं कि आ, मतलब उसे तो मक्खियाँ खिलाता था मैं, <laughs> लेकिन वो भाग निकल गया। मैं उससे खुला मतलब नहीं मिलना चाहता था, इसलिए मैंने अपनी कोठरी को सब सामान हटाकर उस सब जगह खोजा, परंतु वो गायब हो चुका था। चलिए अब आगे देखते हैं अगले पैराग्राफ में क्या है कि थ्री और फोर, है ना, snakes were also found in my cell or near them. News of one of them got out and there were there were headlines in the press. यानी कि अब अब बात आती है सांप की, है ना। तीन चार सांप भी मेरे कोठरी में उसके पास पाए गए थे और उनमें से एक की खबर बाहर पहुंच गई और समाचार पत्रों में मुख्य खबर के रूप में छप गई। As a matter of fact, है ना, as a matter of fact I welcome the diversion, है ना, prison life is dull enough. यानी कि कहा जा रहा है कि वास्तव में मुझे मन बहलाव चाहिए था, है ना, और यहाँ पे बोला जा रहा है कि prison life is dull enough, जो जेल का जीवन होता है बहुत ही नीरस होता है। And everything that breaks through the monotony monotony is appreciated. यानी कि मोनोटोनी मतलब नीरसता ही होता है, डलनेस। तो कहा जा रहा है कि everything that breaks through the monotony is appreciated, यानी कि बहुत नीरस है जेल का जीवन और कोई भी चीज़ जो नीरसता को तोड़ दे वो पसंद आ जाती है। Not that I appreciate or welcome snakes, but they do not fill me with terror as they do some people. यानी कि बात यह नहीं है कि मैं सांपों को प्रशंसक हूँ, सांपों का प्रशंसक हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, या उनका स्वागत करता हूँ, ऐसा भी नहीं है, परंतु मैं उनसे ऐसा भयभीत नहीं होता हूँ जैसा कि कुछ अन्य लोग हुआ करते हैं। I am afraid of their bite, of course, मैं जाहिर सी बात है उनके काटने से मैं भी डरता हूँ। And would protect myself if I saw a snake, और मैं अपने आप को ज़रूर बचाऊंगा अगर मैं किसी सांप को देखता हूँ। But there would be no feeling of repulsion or overwhelming fright, है ना। कहने का मतलब है, परंतु आ, बात करी जाए कि घृणा की, तो ऐसी कोई भावना नहीं है कि मैं सांप देखूं तो उससे अपना मतलब भय से पराजित नहीं हो जाता, है ना। Centipedes horrify me much more.
सेंटीपीड्स का मतलब क्या होता है? जो कान खजूरा होता है, वो मुझे और भी ज़्यादा डराता था, है ना। It is not so much fear as instinctive repulsion, है ना, कि इससे इतना भय नहीं है जितनी स्वाभाविक घृणा से होती है, उतना ज़्यादा मुझे डर था उससे। In Alipore jail in Calcutta I woke in the middle of the night and felt something crawling over my foot. Alipore jail जो कि कलकत्ता में है, उसमें जब मैं था तो मैं बीच मतलब आधी रात को मैं जब उठा तो मैंने ऐसा लगा, फील किया कि कुछ मेरे पैर पे चल रहा है। ठीक है, आगे देखिए। I pressed the torch I had I had and I saw a centipede on the bed. मतलब मैंने बत्ती जलाई, टॉर्च की, जो टॉर्च को जलाया और देखा कि मेरे बिस्तर पर कन खजूरा था। इंस्टिंक्टिवली इन इंस्टिंक्टिवली, है ना, and with amazing rapidity I vaulted clear out of that bed and nearly hit the cell wall. यानी कि मैंने टॉर्च जो जला के देखा कान खजूरे को, तो स्वाभाविक रूप से और आश्चर्यजनक फुर्ती से मैं बिस्तर से उछला और लगभग कोठरी की दीवार से टकरा ही गया। I realise fully then what Pavlov's reflexes were. यानी कि पैवलोव्स रिफ्लेक्सेस के बारे में बता दूं तो इसका मतलब होता है आप फिजिकल ये रिएक्शन होता है जब आप किसी पैवलोव साइंटिस्ट को देखकर होते हैं, है ना, observe by a scientist name Pavlov. एक फिजिकल रिएक्शन होता है इंसानों के अंदर जो कि पैवलोव नाम के साइंटिस्ट ने खोजा था। तो कहने का मतलब है कि जब आश्चर्यचकित हो जाता है इंसान, डर जाता है, तो जो रिएक्शन देखने को मिलता है, क्विक रिएक्शन अपने आप को बचाव करने का, वो रिएक्शन उनको देखने को मिला जब भी वो उन्होंने सेंटीपेड्स को अपने बिस्तर पे पाया था, है ना। चलिए अब अगला पैराग्राफ पढ़ लेते हैं, ट्वेंटी पैराग्राफ। लिखा है कि in Dehradun I saw a new animal. अब देहरादून में फिर उन्होंने एक नया जानवर देख लिया, भाई वो क्या है, और rather than an animal and which was new to me, मतलब मान लीजिए कि एक मेरे लिए ही वह नया था। I was standing at the jail gate talking to the jailer when we noticed the man outside carrying a strange animal. मैं उन दिनों जेल के गेट के सामने खड़ा था और जेलर से बात कर रहा था, तभी हमने नोटिस किया कि एक इंसान जेल गेट के बाहर एक अजीब से जानवर को लेकर खड़ा हुआ है। The jailer sent for him and I saw something between a lizard and a crocodile about two feet long with claws and a scaly covering. तो जो जेलर थे ना, हाँ, the jailer sent for him, यानी कि जो जेलर ने था उसे बुलवाया और देखा कि मैंने देखा कि वो छिपकली और मगरमच्छ के बीच का कोई प्राणी लग रहा था और जो कि दो फीट लंबा था, है ना, उसके नुकीले पंजे थे, पपड़ीदार त्वचा थी। अब क्या है कि this animal which was very much alive had been twisted round in a most peculiar way forming a kind of knot. और ये जो जानवर था वो बिल्कुल मतलब ऐसा कह लीजिए कि बहुत जीवित जीवित था और उसके मालिक ने उसे एक बड़े विचित्र गांठ के रूप में मोड़ा हुआ था।
And its owner had passed a pole through the, this knot and was merely carrying in it in this fashion. उसने ऐसे गांठ बांधकर उसको मोड़ा हुआ था और एक बांस गुजार रखा था इस प्रकार से, उसी खुशी से उठा रखा था उसने उसको, है ना। अब है कि ही कॉल it a बो, और वह उस जानवर को बो करके पुकार रहा था, है ना। अब क्या होता है कि when asked by the jailer what he proposed to do with it, he replied with a broad smile that he would make bhurji, a kind of curry out of it. यानी कहता है कि जब जेलर ने उससे पूछा कि भाई तुम इसका करोगे क्या इस जानवर का, तो इंसान बोलता है he replied with a broad smile, वो बहुत प्यारी सी मुस्कान लिए हुए कहता है कि मैं तो इसका भुज्जी बनाऊंगा। एक तरीके की कड़ी होती है जिसको भुज्जी बोलते हैं, वो उस तरीके का खाना उस पर बनाएगा, यानी कि उसको पका के खाएगा। He was a forest dweller. अगर देखा जाए तो वो जो इंसान था ना, एक जंगलवासी था। और subsequently I discovered from reading F W Champion's book the jungle in sunlight and shadow that this animal was the pangolin. अब इन्होंने अपनी पढ़ाई के आधार पर बताया जवाहरलाल नेहरू ने कि एक्चुअल में जो जानवर था, जो कि उन्होंने बुक पढ़ी थी the jungle in sunlight and shadow, उसमें उन्होंने पता चला कि उससे रेफरेंस लेके उनको पता चला कि ये जो जानवर था उसका नाम था पेंगोलिन, है ना। तो इस तरीके से ट्वेंटी जो पैराग्राफ है वो भी ख़त्म होता है। अब आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी फर्स्ट पैराग्राफ पे। कहता है कि prisoners specially long term convicts have to suffer most from emotional starvation. जो कैदी जो थे ना, विशेषकर जो बहुत सालों से वहाँ पे सज़ा काट रहे थे, उनके लिए ये जो थी ना, कह सकते हैं कि have to suffer most from emotional starvation, जो ये भावात्मक आप कह सकते हैं अभिव्यक्ति होती है, है ना, हंग्री फॉर लव कह लीजिए, इन सब चीज़ों के लिए वो बहुत तरसते थे, क्योंकि कई साल तक उनको यहाँ गुजारने थे, है ना। Often they seek some emotional satisfaction by keeping animal pets. कभी कभी तो वो पशु पालकर भी अपनी भावनाओं को तृप्त कर लिया करते थे, है ना। The ordinary prisoners can not keep them. जो ऑर्डिनरी प्रिजनर्स थे, वो जो कैदी थे, वो उसको नहीं रख सकते, किसी जानवर को नहीं रख सकते थे, उनकी आज़ादी नहीं थी उनको। But the convicts overseers have a little more freedom and the jail staff usually does not object. यानी कि कहा जा रहा है कि जो लोग, है ना, जैसे कि कहा जा रहा है ना ओवरसियर्स, है ना, तो ऐसे लोग जो कि थोड़े मतलब जो कहते हैं थोड़े रुतबे वाले भी होते हैं आपके कैदी में भी, उनको इतनी थोड़ी आज़ादी थी कि वो जेल स्टाफ के बातों से कुछ जानवरों को रख सकते थे। The commonest pets were squirrel, है ना, एंड स्ट्रेंजली मोंगूज। मोंगूज मतलब होता है नेवले, यानी कि कुछ जो कॉमन जानवर थे जो कि वो लोग पालतू बना सकते थे वो थे आपकी गिलहरियाँ और नेवले। Dogs are not allowed in the jail. Dogs जो थे अलाउड नहीं थे जेल में, but cat seems to be encouraged, लेकिन कभी कभी बिल्लियों को पालने को प्रोत्साहन दिया जाता था। A little kitten made friend with me once. एक बार की बात है, नेहरू जी के साथ एक बार एक छोटी सी बिल्ली की दोस्ती हो जाती है।
It belong to a jail official, और ये जो बिल्ली थी वह किसी जेल के अफसर की थी। And when he was transferred he took it with away him. जब उसका ट्रांसफ़र होता है वो बिल्ली को ले जाता है। I missed it, मैं, मैंने उसको खो दिया था एक तरीके से। Although dogs are not allowed, I got tied up with some dogs accidentally in Dehradun. जैसा कि पता है कि डॉग्स तो अलाउड नहीं है जेल में, लेकिन समहाउ उनको कुछ कुत्ते मिले, है ना, अचानक से देहरादून में। A jail officer had brought a bitch and then he was transferred and he deserted her, है ना, डिजर्टेड हर यानी कि और वहाँ पे एक जेल अधिकारी जो था ना वो एक कुतिया लेकर आया था और फिर उसका स्थानांतरण हो गया, यानी कि क्या हो गया, उसका ट्रांसफ़र हो गया। एंड ही डिजर्टेड हर, यानी कि वह उसको वहीं छोड़ गया उस कुतिया को। The poor thing became a homeless wanderer, living under culverts, picking up scraps from the wardens, usually starving. तो वह बेचारी बेघर हो गई, आवारा बन गई थी, एक पुलिया के नीचे रहती थी, वार्डरों से टुकड़े लिया करती थी और प्राय भूखी रहती थी। As I was being kept in the lockup outside the jail proper, she used to come to me begging for food. जैसा कि आ, वह उसे देखा करता था, है ना, और क्योंकि मुझे जेल विशेष से बाहर हवालात में रखा हुआ था, वह भोजन मांगने के लिए मेरे पास आ जाया करती थी, है ना। I began to feed her regularly, मैं डेली बेसिस पे उसको खिलाया करने लगा। And she gave birth to a little litter of pups under a culvert, यानी कि और मेरे खिलाने का नतीजा ये हुआ कि groups of puppies, litter of pups मतलब ग्रुप ऑफ पपीज़, यानी कि बच्चों को उसने जन्म दिया, कुत्ते के बच्चों को जन्म दिया उसने। Many of these were taken away but three remained and I feed them, यानी कि उसमें से बहुत सारे बच्चों को लोग लेते गए, लेके चले गए अपने साथ, और कुछ को मतलब बट थ्री, तीन जो थे उनके साथ रह गए नेहरू जी के साथ। One of the puppies fell ill with a violent distemper and gave me a great deal of trouble. अब कहा जा रहा है उन तीन पपीज़ में से एक जो था वह बहुत बुरी तरीके से बीमार हो गया। डिस्टेम्पर जो होता है कुत्तों की बीमारी होती है, उस तरीके से एक बीमारी से वो पीड़ित हो गया। And gave me a great deal of trouble, तो वो परेशान हो गए। I nursed her with care, मैंने बहुत बारीकी से उसकी क्या कहते हैं सेवा की, है ना, और बड़ी लगन से उसकी सेवा की। And sometimes I would get up dozen times in the course of the night to look after her, मतलब मैं रात में कई कई बार, मतलब बारह तेरह बार उसे देखने के लिए उठता था। She survived and I was happy that my nursing had pulled her around. और उनका यह नतीजा हुआ कि वह बच गई और मैं प्रसन्न था कि मेरी सेवाओं ने उसे बचा लिया था। चलिए अब बहुत ज़्यादा नहीं है, बस दो ही पैराग्राफ और बचे हैं, ट्वेंटी सेकेंड पढ़ लेते हैं paragraph. I came in contact with animals far more in prison than I had done outside. मतलब ये कहते हैं कि जेल से बाहर की अपेक्षा जानवरों से मेरा जो संपर्क था ना, जेल के अंदर ज़्यादा हुआ था। I had always been fond of dogs, मैं जो था कुत्तों से सदा ही प्यार करता रहा। And had kept some but I could never look after them properly as other matters claimed me attention. यानी कि परंतु मैं उनकी देखभाल उचित ढंग से न कर सकता था क्योंकि मेरा ध्यान अन्य मामलों में लग जाता था। ठीक है, in prison I was grateful for their company, और जेल में मैं उनकी जो संगति था उसके मैं बहुत आभारी रहूँगा। Indians do not as a rule approve of animals as household pets. जो साधारणतः भारतीय लोग पशुओं को घरों में पालना अच्छा नहीं समझते हैं। It is remarkable that in spite of their general philosophy of non-violence to animals, they are often singularly careless and unkind to them. और जो ये बात है यह विचित्र है, यह विचित्र बात है कि जिनका दृष्टिकोण पशुओं के प्रति अहिंसा का है वे लोग विलक्षण रूप से प्रायः उनके प्रति लापरवाह व दया रहित ही हैं। Even the cow that favour animals, though looked up to and almost worshipped by many Hindus and often the cause of riots, is not treated kindly. यहाँ तक कि विशेष कृपा पात्र जो पशु गाय है जिसको बहुत से हिंदू सम्मान की दृष्टि से देखते हैं और लगभग पूछते भी हैं, है ना, और वह प्रायः दंगों का कारण बन जाती है क्योंकि भाई लोग कहते हैं आप गाय, कोई लोग उसको वो करता है, क्रिटिसाइज़ करता है उसको, है ना, तो एक तरीके से कभी-कभी दंगे भी हो चुके हैं इन सब चीज़ों पे। तो इसके साथ भी दयापूर्ण व्यवहार नहीं किया जाता, है ना। Worshipped and kindness do not always go together, ये बात तो बिल्कुल सही है, और दया जो है ना वो साथ साथ नहीं चल सकती है। चलिए अब लास्ट पैराग्राफ पे आ चुके हैं हम। लिखा है थर्टी थर्ड पैराग्राफ में, different countries have adopted different animals as symbols of their ambition और कैरेक्टर। अलग अलग देशों ने, विभिन्न विभिन्न देशों ने अपनी महत्वाकांक्षा को, चरित्र को मतलब द्योतक यानी कि उसको दर्शाने के लिए, है ना, सिंबल दिखाने के लिए उन्होंने विभिन्न पशुओं को अपनाया है। जैसे कि मान लीजिए the eagle of the United States of America, है ना, संयुक्त राज्य अमेरिका का गरुड़ है, एंड ऑफ जर्मनी का भी गरुड़ है। The lion and bulldog of England, England का लायन और बुलडॉग है, और द फाइटिंग कॉक फ्रांस के लिए है। The bear of old Russia, Russia के लिए बियर है। How far do this patron animals mould national character. Patron यानी कि जो राष्ट्रीय पशु पशु हैं, कहा जा रहा है कि किस, यह जो राष्ट्रीय पशु हैं किस सीमा तक राष्ट्रीय चरित्र को रूप प्रदान करते हैं। Most of them are aggressive, कुछ जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं, आक्रमणशाली होते हैं, फाइटिंग एनिमल्स होते हैं, बीस्ट ऑफ प्रे होते हैं। It is not surprising that the people who grow up with this example before them should mould themselves consciously after them and strike up aggressively attitude and roar and prey on others. कहा जा रहा है कि इसमें से कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि वे लोग जो इन उदाहरणों को समक्ष रखकर बड़े होते हैं वे जानबूझकर स्वयं को वैसा बनाते हैं और आक्रमणशील दृष्टिकोण अपनाते हैं और दूसरों पर दहाड़ते हैं और उन्हें अपने शिकार बनाते हैं। न ही इसमें कोई आश्चर्य है कि हिंदू, जो कि यहाँ पे लिखा है, nor is it surprising that the Hindu should be mild and non violent for his patron animal is the cow.
इसमें कोई दो राय नहीं है। जो हिंदू है वह विनम्र और अहिंसक बनने के लिए उसने अपने पशु को, राष्ट्रीय पशु को गाय लिया है, क्योंकि वो किसी को मतलब अहिंसा के भाव से नहीं देखती है और बहुत विनम्र रहती है, जो कि एक हिंदू होने का हम हमारा एक कहते हैं ना कर्तव्य निभाती है, तो दर्शाया जाता है उससे। तो होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर फिर भी कोई क्वेरी है मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। वीडियो लंबी हो गई है मैं मानता हूँ, लेकिन ये आपके लिए वर्थफुल रहेगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye bye.